Hello friends, welcome to high study. F C I food corporation of India की ओर से एक एग्जाम कंडक्ट करवाया जा रहा है असिस्टेंट ग्रेड थ्री के लिए। इसकी जो फोर्टीन ऑफ जनवरी की फर्स्ट शिफ्ट कंप्लीट हो चुकी है। फर्स्ट शिफ्ट में जीके के जितने भी पच्चीस क्वेश्चन पूछे गए हैं सारे के सारे क्वेश्चन मुझे मिल गए हैं। सारे अब मैं आप लोगों के साथ विद एक्स्ट्रा फैक्ट डिस्कस करने वाला हूं, सबके प्रॉपर आंसर भी बताऊंगा। और ये जो एग्जाम है आप लोगों का चौदह जनवरी के फर्स्ट शिफ्ट के हैं। किसके? फर्स्ट शिफ्ट के जितने भी जीके के पच्चीस क्वेश्चन है वो सारे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए देख लेते हैं एक एक करके। जो सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया था आप लोगों का, how many bank, जो आप लोगों के कितने जो बैंक थे जो नेशनलाइज किए गए थे नाइनटीन सिक्सटी नाइन में। तो मैंने आप लोगों को कल की वीडियो में भी बताया था, इससे पहले एक वीडियो अपलोड करी थी इकोनॉमिक्स वाली, उसमें भी बताया था कि नाइनटीन सिक्सटी नाइन में टोटल आप लोगों के चौदह बैंक को नेशनलाइज किया गया था। उसके बाद छह बैंक, उसके बाद छह बैंक को और नेशनलाइज किया गया था। वो आप लोगों को नाइनटीन एटी उन्नीस सौ अस्सी में पूछा जा सकता है आप लोगों को कि दूसरी बार जो नेशनलाइजेशन किया था उसमें कितने बैंकों को नेशनलाइज किया था। तो उसमें आप लोगों के छह बैंक थे और जो नाइनटीन सिक्सटी नाइन में वो आप लोगों के फोर्टीन बैंक थे। इसमें मैंने आप लोगों को गवर्नर भी बताया था, एक जो आर बी आई की वीडियो बताई बनाई थी मैंने, उसमें भी ये पॉइंट मैंने आप लोगों को बताया था कि चौदह बैंक और छह बैंक किस किस ईयर में नेशनलाइज किए गए थे। अब आप लोग मुझे बता देना कि इसमें जो आप लोग हैं उस समय आर बी आई के गवर्नर कौन थे, ये मैं आप लोगों को बता चुका हूं आर बी आई की वीडियो में। उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट आता है आप लोगों का रमप्पा टेम्पल। जो आप लोगों का रमप्पा टेम्पल है ये किस स्टेट में सिचुएटेड है, तो ये आप लोगों का तेलंगाना में है। कौन सा? रमप्पा टेम्पल। उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट आता है आप लोगों का जो इब्ने बतूता ये किस कंट्री से बिलोंग करता है। इसके बारे में मैंने आप लोगों को हिस्ट्री की वीडियो में बताया था, कल मैराथन ली थी उसमें भी बताया था। जो जो आप लोगों का इब्ने बतूता था ये किस कंट्री से आया था, तो ये मोरक्को से आया था। कब आया था ये आप लोगों के साथ? ये आया था आप लोगों का तेरह सौ तैंतीस में आया था। कब आया था? तेरह सौ तैंतीस में आया था। और इस समय जो रोल चल रहा था किसका चल रहा था, तो मोहम्मद बिन तुगलक का रोल चल रहा था। और जो इसने जो बुक लिखी थी उस बुक का नाम था रेहला। तो रेहला बुक किसके द्वारा लिखी गई थी? इब्ने बतूता के द्वारा लिखी गई थी। मोरक्को कंट्री से आया था, तेरह सौ तैंतीस में आया था। और किस उस समय जो रूल कर रहा था दिल्ली सल्तनत में, उस समय तो रूल किसका चल रहा था? मोहम्मद बिन तुगलक का चल रहा था, जिसको पागल राजा या पागल रूलर भी बोलते हैं। तो ये फैक्ट आप लोग इब्ने बतूता के बारे में ध्यान रख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, चंबल रिवर जो होती है किसके ट्रिब्यूटरी होती है। तो एक फैक्ट आप लोग याद रख लेना, चंबल सिंध बेतवा केन। एक फैक्ट आप लोग याद रख लेना, चंबल सिंध बेतवा केन ये यमुना की ट्रिब्यूटरी है। कौन सी? चंबल सिंध बेतवा केन, चंबल सिंध बेतवा केन। तो ये जो चार रिवर आती हैं, चंबल सिंध बेतवा केन यमुना की ट्रिब्यूटरी है। एक दो बार बोल लोगे एक साथ, चंबल सिंध बेतवा केन, चंबल सिंध बेतवा केन, तो आप लोगों को याद हो जाएंगी किसकी, यमुना की ट्रिब्यूटरी है। तो मैंने आप लोगों को ये बता दिया है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, कुछ और बता देता हूं एक्स्ट्रा, हो सकता है कि अगली शिफ्ट में आप लोगों को गोदावरी की ट्रिब्यूटरी पूछ ले, आप लोगों को गंगा की ट्रिब्यूटरी पूछ ले, तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ।
जो आप लोगों की गोदावरी की ट्रिब्यूटरी है, तो ये आप लोगों की पूर्णा होती है, मंजरा होती है, पैन गंगा, अगर इसमें गंगा जुड़ा हुआ तो आप लोग इसको गंगा मार्क कर देंगे, तो ये किसकी होती है, गोदावरी की होती है। पैन गंगा होगी, वैन गंगा होगी और प्राणहिता होगी, ये किसकी, गोदावरी की ट्रिब्यूटरी है। नेक्स्ट आती है आप लोगों की गंगा, तो गंगा की आप लोगों की गोमती होगी, घाघरा होगी, गंडक होगी, कोसी होगी और काली होगी, ये गंगा की ट्रिब्यूटरी है। एक वीडियो जल्दी मैं आप लोगों के लिए रिवर पर ट्रिब्यूटरी पर भी ले आऊंगा, अगर आप लोग मुझे कमेंट करके बताओगे कि सर एक वीडियो ट्रिब्यूटरी पर भी बना दीजिए। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं जो दीन ए इलाही जो रिलीजन था, मैंने कई बार बताया आप लोगों को, जितनी बार भी मैंने हिस्ट्री की वीडियो बनाई है ये क्वेश्चन आप लोग भी बता सकते हैं, मैंने हर वीडियो में आप लोगों को बताया होगा। दीन ए इलाही धर्म अकबर के द्वारा चलाया गया था, पंद्रह सौ बयासी में चलाया गया था और एकमात्र जो हिंदू थे जिसने इसको अडॉप्ट किया था वो बीरबल थे। तो तीनों फैक्ट आप लोग याद रख लेने और ये भी याद रख सकते हो जो अकबर का जो टाइम पीरियड था कब से कब तक था, पंद्रह सौ छप्पन से लेकर के सोलह सौ पांच तक अकबर ने रूल किया था। उसके बाद नेक्स्ट आता है एक फुल फॉर्म आती है आप लोग की इन टी डी एस, जो टी डी एस की फुल फॉर्म में डी पूछा था, डी स्टैंड्स फॉर, तो इसकी होती है टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स। मैंने फुल फॉर्म की वीडियो करवाई थी, जाकर देख लीजिए, आप लोगों को टी डी एस मिल जाएगा उसमें। उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोगों का जो प्रोटोजोआ है, जो प्रोटोजोआ से होने वाले डिसीज के बारे में पूछा गया था कि which of the following is disease cause by the protozoa. तो मैं आप लोगों को सारे डिसीज बता देता हूं जो प्रोटोजोआ की वजह से होती है। एक तो मलेरिया होती है, उसके बाद डायरिया होती है, नेक्स्ट आप लोग कालाजार, ये भी प्रोटोजोआ से होता है, जो आप लोगों का स्लीपिंग सिकनेस होता है, ये सारी की सारी डिसीज प्रोटोजोआ से होती है। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं which satellite launch in nineteen seventy five. कल मैंने जो जे के के फाइव हंड्रेड की क्वेश्चन अपलोड किए थे उसमें भी आप लोगों को मिल जाएगा, उससे पहले भी मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ। कैंडिडेट कमेंट कर रहे थे कि सर इतने इजी क्वेश्चन आएंगे, तो देख लीजिए आप लोगों के सामने एकदम इजी क्वेश्चन पूछ कर आया है और ये मैंने आप लोगों को कई बार बता रखा है। तो कब आर्यभट्टा उसका सैटेलाइट का नाम था और कब लॉन्च की गई थी, उन्नीस अप्रैल नाइनटीन सेवेंटी फाइव को लॉन्च की गई थी। उन्नीस अप्रैल को कौन सा डे होता है आप लोग मैंने कल ही बताया था, लीवर डे होता है। उसके बाद ये जो लॉन्च की गई थी कहाँ से की गई थी, तो ये बनाई थी तो इसरो ने, लेकिन लॉन्च की गई थी यू एस एस आर। उस समय आप लोगों का सोवियत यूनियन हुआ करता था जिसको यू एस एस आर बोलते थे। और यू एस एस आर कब टूटा था, हो सकता है आप लोगों से पूछ ले, तो नाइनटीन नाइनटी वन में आप लोगों का यू एस एस आर क्या टूटा था। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं, ये भी मैंने आप लोगों को कल वाली वीडियो में ही बताया, रात ही अपलोड किया टॉप फाइव हंड्रेड, जिनका भी एग्जाम इक्कीस एंड ट्वेंटी नाइन को होने वाला है, टॉप फाइव हंड्रेड देखकर चले जाइए, पांच से छह क्वेश्चन डायरेक्ट लूट कर मिलेंगे, एक घंटे की वीडियो है। The book written by the Dadabhai Naoroji, तो दादा भाई नौरोजी के द्वारा कौन सी बुक रिटर्न लिखी गई है, तो the poverty and un British rule in India, ये बुक लिखी गई है। इनके बारे में कुछ फैक्ट देख लेते हैं। इनको grand old man of India भी बोला जाता है। पहले इंडियन थे जो ब्रिटिश पार्लियामेंट के मेंबर बने थे, कब बने थे, एटीन नाइंटी टू में बने थे। कांग्रेस के प्रेसिडेंट कितनी बार रह चुके हैं, तो तीन बार रह चुके हैं, ये भी याद रख सकते हैं। और जो ड्रेन थ्योरी थी, जो ड्रेन थ्योरी है वो भी किसके द्वारा दी गई थी, वो भी दादा भाई नौरोजी के द्वारा देखी दी गई थी। और एटीन सिक्सटी सेवन में एक एसोसिएशन थी Founder of East India Association, इसके फाउंडर भी कौन थे? दादा भाई नौरोजी थे। उसके बाद इन जो आप जो नेशनल इनकम को एस्टिमेट करने का जो सबसे पहला काम इंडिया में किया था तो वो भी किसने किया था? The grand old man of India Dadabhai Naoroji के द्वारा। अठारह सौ इक्यावन में इन्होंने एक अखबार ये न्यूज़पेपर भी स्टार्ट किया था, रक्त गुप्तकार। कौन सा? रक्त गुप्तकार भी जो न्यूज़पेपर था वो किसका था? वो भी इनका ही था, दादा भाई नौरोजी का था। नेक्स्ट देख लेते हैं, ये पूछा था कि नेशनल म्यूजियम कहाँ पर लोकेटेड है, तो जो आप लोग का नेशनल म्यूजियम है ये आप लोगों का नई दिल्ली में लोकेटेड है। उसके बाद मैंने आप लोगों को एक रिवोल्यूशन वाली वीडियो बना रखी है, वहीं से अभी आया आप लोगों का ब्लू रिवोल्यूशन किससे रिलेटेड है, तो ये आप लोगों का फिश प्रोडक्शन से रिलेटेड है। और जो फादर ऑफ ब्लू रिवोल्यूशन, अब आप लोगों को पूछा जाएगा कि father of the blue revolution किसको बोलते हैं, तो हीरालाल चौधरी को बोला जाता है father of the blue revolution. उसके बाद नेक्स्ट पूछा गया था नेपाल के पी एम पूछा गया, तो नेपाल के जो पी एम है आप लोगों के पुष्प कुमार दहल है, जो दिसंबर में अभी अपॉइंटमेंट हुए हैं। सारे जितनी भी नेबर कंट्री के पी एम है ये आप लोग याद कर लीजिए। बाकी मैंने जो एक अपॉइंटमेंट की वीडियो बना रखी है वो आप लोग भी देख सकते हैं, सारे मैंने अपॉइंटमेंट उसमें कवर कर रखे हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था जो सैम करन है, ये जो सैम करन है ये किस कंट्री से बिलोंग करते हैं, तो ये क्रिकेटर और किससे बिलोंग करते हैं, ये इंग्लैंड से बिलोंग करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोगों का ट्वेंटी थर्ड ऑफ दिसंबर को किसकी बर्थ एनिवर्सरी होती है, तो ये होती है आप लोगों की चौधरी चरण सिंह की, जो आप लोगों का फार्मर डे यानी किसान दिवस भी मनाया जाता है। चौधरी चरण सिंह की जो बर्थ एनिवर्सरी होती है ट्वेंटी थर्ड ऑफ दिसंबर को होती है। उसके बाद नेक्स्ट आता है महात्मा गांधी जी की माता का नाम पूछा था तो पुतली बाई था। महात्मा गांधी से जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं जाकर के वीडियो देख लीजिए, पंद्रह मिनट की वीडियो है, महात्मा गांधी से क्वेश्चन उससे बाहर नहीं आएगा, हर एक चीज कवर कर रखी है। सारे के वीडियो के लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा मैं आप लोगों को। उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोगों का एशियन डेवलपमेंट बैंक कब एस्टेब्लिश किया गया था, तो ये उन्नीस सौ छियासठ में एस्टेब्लिश किया गया था, ये भी मैंने आप लोगों को करवा रखा है। और इसके जो हेड कौन है, मसात सुगु असाकावा, ये किस कंट्री के, जापान के, हमेशा इसके हेड रहेंगे। और इसको बोलते हैं soft loan window of Asia. क्या बोलते हैं? Soft loan window of Asia बोलते हैं किसको? A D B, Asian Development Bank को। इसके आप लोग वाइस प्रेसिडेंट भी याद रख लेना क्योंकि ये एक इंडियन है, उनका नाम क्या आप लोगों का? अशोक लवासा। क्या नाम है? अशोक लवासा। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं who built the Mehrauli iron pillar. History की जितनी भी वीडियो बताई है हर एक वीडियो में मैंने आप लोगों को ये क्वेश्चन बताया है और इंपॉर्टेंट भी बोला है। और कल भी मैंने आप लोगों को ये क्वेश्चन बताया था रात ही, जो मेहरौली स्तंभ है ये किसके द्वारा बनवाया गया था, तो चंद्रगुप्त द्वितीय के द्वारा ये मेहरौली स्तंभ बनवाया गया था, जो कहाँ पर दिल्ली में सिचुएटेड है। भारत कला भवन कहाँ पर सिचुएटेड है, ये आप लोगों का वाराणसी में स्थित है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देख लेते हैं, जो साहित्य अकेडमी अवार्ड दो हज़ार बाईस है, दो हज़ार बाईस ये दिसंबर में अवार्ड दिए गए हैं। देखो दिसंबर का करंट अफेयर आ रहा है, जनवरी का मत कर लेना, दिसंबर तक कर लेना आप लोग एटलीस्ट। उसके बाद किसको दिया गया है, ये आप लोगों का हिंदी में दिया गया बद्री नारायण को दिया गया है। फिर तुमड़ी के शब्द किसके लिए दिया गया, फिर फिर तुमड़ी के शब्द के लिए दिया गया। और इंग्लिश में दिया गया अनुराधा रॉय को। इंग्लिश में पूछ सकते हैं आप लोगों को अगली शिफ्ट में, तो किसको दिया गया, अनुराधा रॉय को दिया गया। उसके बाद साइन ऑफ वेवलेंथ पूछा था, देखो कितना इजी, कह रहे बच्चे की इजी नहीं आएगा, तो साइन ऑफ वेवलेंथ सबको पता लैम्डा होता है। उसके बाद इक्कीस देख लेते हैं, Cheese separated from milk by the which process, तो किस प्रोसेस से होता है, डिकेंटेशन प्रोसेस से होता है। इस क्वेश्चन में थोड़ी सी एरर हो सकती है, आप लोग इस क्वेश्चन को करेक्ट कर दीजिएगा कि सर ये क्वेश्चन इस तरीके से पूछा गया था, ये ये ऑप्शन थे, तो उसका आंसर आप लोगों का अगर फिल्ट्रेशन था तो फिल्ट्रेशन भी हो जाएगा।
Which plant are shrubs, कौन सा प्लांट श्रब्स होता है? तो जो आप लोगों का लेमन होता है, जो नींबू होता है, ये एक झाड़ी होती है जिसको बोलते हैं श्रब्स होता है। ये भी क्वेश्चन था। नेक्स्ट आता है which of the following is the abiotic component. दो कंपोनेंट होते हैं हमारे इकोसिस्टम में, एबायोटिक और बायोटिक। तो एबायोटिक पूछा था, तो एबायोटिक होते हैं आप लोगों के एयर हो गया, water, temperature, sunlight, soil, mineral, ये इतने भी एबायोटिक होते हैं। और जो बायोटिक कंपोनेंट होते हैं वो लिविंग से रिलेटेड है, जैसे कि प्लांट हो गए, एनिमल हो गए, इंसेक्ट हो गए, यीस्ट हो गए, ये आप लोगों के बायोटिक कंपोनेंट है। तो ये भी क्वेश्चन था आप लोगों का। उसके बाद चौबीस देख लेते हैं, which of the following is a non metal. तो ये तो इजी था, देख लो आप लोग जो कितना इजी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो नॉन मेटल पूछी थी आप लोगों के, हो सकता है कि अगले शिफ्ट में आप लोगों को पूछ ले which of the following is a metal. तो मीन्स आप लोगों को पीरियोडिक टेबल करके जानी है, मैं भी आप लोगों को करवा दूंगा। तो आप लोगों से कमेंट कर देना कि सर आज एक वीडियो पीरियोडिक टेबल पर भी बना दीजिए। नेक्स्ट आता है जो नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट्स है, इसलिए मुझे एग्जैक्ट क्वेश्चन नहीं मिला, एक ही क्वेश्चन है जो मुझे नहीं मिला है। प्लीज आप लोग कमेंट करके बता दीजिए कि ये क्वेश्चन किस तरीके से पूछा गया था, क्या क्या ऑप्शन थे और इसका क्या करेक्ट होगा, वो मैं आप लोगों को बता दूंगा, कमेंट में पिन कर दूंगा वैसे में। तो आप लोग मुझे एग्जैक्ट क्वेश्चन बता दीजिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव। अगर आप लोग चाहते हैं जो अपकमिंग शिफ्ट होने वाली है उसकी भी एनालिसिस की जाए और उसके जीके के पच्चीस क्वेश्चन की भी एनालिसिस की जाए, उसके लिए आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, thank you.
के बारे में देख सकते हैं।
Hello friends, welcome to High Study. F C I Food Corporation of India की ओर से एक एग्जाम कंडक्ट करवाया जा रहा है असिस्टेंट ग्रेड थ्री के लिए। इसकी दो शिफ्ट कंप्लीट हो चुकी है। पहली शिफ्ट की कंप्लीट एनालिसिस मेरे द्वारा कर दी गई थी, जिसमें मैंने आप लोगों को अलग से जीके के जो पच्चीस क्वेश्चन पूछे गए हैं वो कंप्लीट एनालिसिस के साथ किए थे। उसके बाद जो आप लोगों की सब्जेक्ट वाइज एनालिसिस थी जीके की, रीजनिंग की, इंग्लिश की और मैथ की, वो मैंने अलग से एक वीडियो के माध्यम से कर दी गई थी। तो अब इसकी सेकंड शिफ्ट भी कंप्लीट हो चुकी है। तो सेकंड शिफ्ट में हम लोग देखेंगे जो जीके के पच्चीस क्वेश्चन पूछे गए हैं, सारे के सारे क्वेश्चन ऑलमोस्ट मुझे मिल गए हैं। सारे क्वेश्चन एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। जो सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया था आप लोगों का, जो गोल्डन ग्लोब अवार्ड दिया गया फीफा दो हज़ार बाईस में, तो ये किसको दिया गया है? फीफा की मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी है, उससे अगर आप लोग देख लेते तो फीफा का क्वेश्चन आप लोगों का बाहर नहीं आएगा। उस वीडियो का लिंक मैं आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा। तो ये आप लोगों को दिया एमिलियानो मार्टिनेज को दिया गया है गोल्डन गोल्डन ग्लव्स अवार्ड। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं जो disease cause by the vitamin D, तो विटामिन डी की डेफिशिएंसी से कौन सी डिसीज होती है, तो ये आप लोगों की रिकेटस होती है। उसके बाद जो नेक्स्ट पूछा गया था क्वेश्चन नंबर थर्ड पूछा गया था, बंगाल का जो पार्टीशन हुआ था वो किस वॉइसराय के टाइम पर हुआ था, तो ये आप लोगों का अगर ईयर पूछा होगा तो नाइनटीन जीरो फाइव होगा और अगर वॉइसराय पूछा होगा तो ये कर्जन होगा। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं where is the coal museum, तो इंडिया में कोल म्यूजियम कहाँ लोकेटेड है, तो ये आप लोगों का असम में लोकेटेड है। नेक्स्ट पूछा गया था प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना के बारे में पूछा गया था, तो मैं आप लोगों को इसके सारे फैक्ट बता देता हूं, जो भी पूछा गया होगा आप लोग मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि सर ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो ये स्कीम दो हज़ार सत्रह में लॉन्च की गई थी और जो इसमें कैश इंसेंटिव दिया जाता है पांच हजार का दिया जाता है तीन इंस्टॉलमेंट में। पहली इंस्टॉलमेंट आप लोगों की वन थाउजेंड की रहती है और बाकी जो दो दो हजार की दो इंस्टॉलमेंट होती है, टोटल फाइव थाउजेंड मिलते हैं इसमें जो प्रेग्नेंट वुमेन होती है। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं State share with the border with the Sikkim, तो सिक्किम के साथ कौन सा इंडियन स्टेट बॉर्डर शेयर करता है, तो ये हो जाएगा आप लोगों का वेस्ट बंगाल। नेक्स्ट आता है आप लोगों का जो शालीमार गार्डन है ये किसके द्वारा बनवाया गया था, पहले आप लोगों को पता होना चाहिए कहां पर, तो ये जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में है और इसको बनवाया गया था बाय the Jahangir, तो जहांगीर के द्वारा बनवाया गया था शालीमार गार्डन। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था curd has the sour taste due to, जो आप लोगों की दही होती है उसका जो खट्टा स्वाद होता है वो किस एसिड की वजह से होता है, तो is due to the lactic acid. उसके बाद नेक्स्ट पूछा गया था गुड गवर्नेंस डे, तो जो गुड गवर्नेंस डे होता है ये कब मनाया जाता है, तो ये आप लोगों का पच्चीस दिसंबर को मनाया जाता है। इससे पहले वाले शिफ्ट में पूछा गया था आप लोगों का कि ट्वेंटी थर्ड ऑफ दिसंबर क्या होता है, तो ये आप लोगों का चौधरी चरण सिंह की बर्थ एनिवर्सरी होती है जो एज ए फार्मर डे के रूप में सेलिब्रेट की जाती है। उसके बाद नेक्स्ट पूछा गया था जो ड्राई बैटरी होती है आप लोगों की उसमें एनर्जी का कौन सा कन्वर्जन होता है, तो उसमें आप लोगों का केमिकल एनर्जी से लेकर के इलेक्ट्रिकल एनर्जी का कन्वर्जन होता है जो ड्राई बैटरी यूज होती है। उसके बाद नेक्स्ट पूछा गया था रेड कलर ऑफ ट्रैफिक, जो आप लोग ट्रैफिक में सिग्नल जो होते हैं वो रेड कलर के क्यों बनाए जाते हैं, क्योंकि जो आप लोग का रेड कलर होता है उसकी जो स्कैटरिंग होती है सबसे कम होती है। और एक एक ऑप्शन ये भी होगा आप लोग क्योंकि और इसकी जो स्कैटरिंग कम इसी वजह से होती है क्योंकि इसकी जो वेवलेंथ होती है वो सबसे ज्यादा होती है, हाईएस्ट वेवलेंथ होती है। पिछली शिफ्ट में पूछा गया था आप लोगों को जो वेवलेंथ होती है वेवलेंथ को किस लेटर से डिनोट करते हैं, ये आप लोगों का फर्स्ट शिफ्ट का क्वेश्चन था। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं शेयर मार्केट का रेगुलेटर पूछा गया कि शेयर मार्केट को कौन रेगुलेट करता है, तो इसको सेबी रेगुलेट करता है। सेबी की फुल फॉर्म भी आप लोगों की आ चुकी है, Securities Exchange Board of India होती है। सेबी बना कब था, तो ये नाइनटीन एटी एट को बना था और इसको स्टेचुटरी स्टेटस कब दिया गया था, तो नाइनटीन नाइनटी टू को दिया गया था। और करंट में जो सेबी की पहली बार कोई वुमेन हेड बनी है उनका नाम है माधवी पुरी बुक। तो ये फैक्ट आप लोग सेबी के बारे में ध्यान रखना, ये आप लोगों से पूछे जाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं who regulate the import and export in India. मैंने जो आप लोगों को कल जीके के टॉप पाँच सौ की वीडियो बताई थी तो उसी वीडियो से ये क्वेश्चन आया है। इसमें भी मैंने आप लोगों को बताया था, इसकी फुल फॉर्म भी आप लोगों को याद रख लेनी है। Export and import bank of India इसकी फुल फॉर्म होती है। और ये कब बना था, तो ये नाइनटीन एटी टू को बना था, जो इंडिया में इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट को रेगुलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था viceroy during the eighteen fifty seven revolt. जो आप लोगों का एटीन फिफ्टी सेवन का रिवोल्ट हुआ था तो उस समय वाइसराय पूछे थे, उस समय जो आप लोगों के कौन थे, ये कैनिंग थे। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं which state in India is the largest producer of saffron. जो सैफरन जो केसर होता है इसका नंबर वन प्रोडक्शन किस स्टेट में होता है, तो ये होता है आप लोगों का जम्मू कश्मीर में होता है। ये भी मैंने आप लोगों को कल एक वीडियो बनाई थी प्रोडक्शन वाली, उसमें बताया था। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं Digambar and Shvetambar are related to which religion. तो ये दिगंबर और सितंबर जो दो दो ये पंथ थे किस रिलीजन से रिलेटेड थे, तो ये आप लोगों के जैनिज्म से रिलेटेड थे। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं financial minister during the L P G reform. जो आप लोगों के एल पी जी रिफॉर्म आए थे नाइनटीन नाइनटी वन में, तो उस समय जो पूछा है कि एल पी जी के जो हमारे फाइनेंस मिनिस्टर कौन थे? तो जो फाइनेंस मिनिस्टर थे उस टाइम आप लोगों के मनमोहन सिंह थे। उस टाइम आर बी आई के गवर्नर कौन थे, ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि उस समय आर बी आई के गवर्नर कौन थे। तो ये आप लोग मुझे कमेंट करके बताओगे कि नाइनटीन नाइंटी वन में आर बी आई के गवर्नर कौन थे। ये मैंने आप लोगों को ऑलरेडी जो आर बी आई के ऊपर वीडियो बना रखी है उसमें बता रखा है। उसके बाद आप लोगों को यह भी पता होना चाहिए कि एल पी जी की फुल फॉर्म क्या होती है। तो इसकी फुल फॉर्म होती है liberalisation, privatisation and globalisation. Liberalisation, privatisation and globalisation. Next एक फुल फॉर्म पूछी गई थी, ये भी मैंने आप लोगों को जो फुल फॉर्म की वीडियो बनाई थी उसी से डायरेक्ट उठकर आई है। पहले शिफ्ट में जो आप लोगों की फुल फॉर्म पूछी गई थी वो पूछी गई थी आप लोगों की एम एफ टी से रिलेटेड एक फुल फॉर्म थी। तो एन एफ टी की फुल फॉर्म होती है नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर। ये फुल फॉर्म वाला वीडियो मैं आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा, वहां से जाकर के आप लोग फुल फॉर्म भी देख सकते हैं। इससे बाहर आप लोगों का क्वेश्चन नहीं जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं जो आप लोगों का रबी की जो क्रॉप्स होती है इसका हार्वेस्टिंग टाइम पूछा है, तो ये अक्टूबर में आप लोगों की बोई जाती है और मार्च अप्रैल में इसको काट लिया जाता है। तो आप लोगों का रबी का क्रॉप का हार्वेस्टिंग टाइम है। अब आप लोगों को बाकी दो जो जो आप लोग होती है आप लोगों की, एक तो खरीफ वाली होती है उसका भी आप लोगों को हार्वेस्टिंग टाइम देखना है, और नेक्स्ट आप लोगों की जायद वाली होती है, तो दोनों का हार्वेस्टिंग टाइम हो सकता है कि आप लोगों को अपकमिंग शिफ्ट में पूछ लिया जाए। एक क्वेश्चन पूछा गया था इरडाई से, एग्जैक्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था ये मुझे नहीं मिला है, तो इरडाई के बारे में मैं आप लोगों को सारी इन्फॉर्मेशन दे दूंगा, आप लोग बता देना कि इसमें से क्या क्वेश्चन पूछा गया था। सबसे पहले आप लोगों को इसको पता होना चाहिए, हमारा जो इंश्योरेंस सेक्टर होता है उसको रेगुलेट करने का काम करता है, और इसकी जो फुल फॉर्म होती है इंश्योरेंस रेगुलेटरी डेवलपमेंट अथॉरिटी होती है। इसके हेड कौन है इस समय? देबाशीष पांडा है। और ये कब बना था? नाइनटीन नाइनटी नाइन में बना था, और इसका जो हेडक्वार्टर है वो आप लोगों का न्यू दिल्ली में। तो ये भी फैक्ट आप लोग इरडाई के बारे में याद रख सकते हैं। उसके बाद इक्कीस देख लेते हैं, यात्रा ऐप जो है ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो जो लॉन्च किया गया उस ऐप का नाम पूछा था, तो ये ऐप था आप लोगों का ई वी इलेक्ट्रिक व्हीकल यात्रा ऐप था। और किसने लॉन्च किया था? प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू के द्वारा लॉन्च किया गया था। और इस ऐप को किसने बनाया? तो इसको बनाया आप लोगों का जो ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी यानी बी ई ई के द्वारा इस ऐप को बनाया गया है। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं, नॉन बायोडिग्रेडेबल से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा गया था। ये एग्जैक्ट क्वेश्चन मुझे नहीं मिला कि क्या क्वेश्चन था, ये आप लोग मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा कि सर ये क्वेश्चन इस टाइप से पूछा गया था और ये क्वेश्चन ये था। उसके बाद देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड देख लेते हैं, वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया पूछे गए थे, तो फोर्टीन्थ नंबर के जो वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है करंट में वो जगदीप धनखड़ है। तो जो मैंने आप लोगों के लिए अपॉइंटमेंट की एक वीडियो बना रखी है, पहले शिफ्ट में जो भी अपॉइंटमेंट का क्वेश्चन आया था और सेकंड शिफ्ट में जो भी अपॉइंटमेंट के क्वेश्चन आए हैं सारे के सारे उस वीडियो से ही आए हैं। आप चाहो तो वो वीडियो भी देख सकते हैं। बाकी ये जो दो क्वेश्चन है चौबीस एंड पच्चीस, ये आप लोग मुझे कमेंट करके बताओगे कि ये दो क्वेश्चन ये थे। लगभग लगभग इक्कीस बाईस क्वेश्चन मिल गए हैं, दो से तीन क्वेश्चन आप लोगों को कमेंट करके बताने कि एग्जैक्ट क्वेश्चन क्या थे। फिर शाम को मैं आप लोगों को टॉप हंड्रेड क्वेश्चन करवा दूंगा जो आज चारों शिफ्ट में पूछे गए हैं। अगर आप लोगों को मेरे द्वारा की गई एनालिसिस पसंद आती है तो प्लीज आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, और अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। नेक्स्ट शिफ्ट की भी एनालिसिस आप लोगों के लिए जल्द ही आ रही है। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, thank you.
Hello friends, welcome to High Study. F C I Food Corporation of India की ओर से एक एग्जाम कंडक्ट करवाया जा रहा है असिस्टेंट ग्रेड थ्री के लिए। आज इसकी फोर्टीन ऑफ जनवरी की दो shift कंप्लीट हो चुकी है और अब इसकी थर्ड shift भी कंप्लीट हो चुकी है। तो थर्ड shift में जीके के जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं हम लोग डिस्कस करेंगे और ये आप लोगों के थर्ड shift के क्वेश्चन रहने वाले हैं। तो इसमें जो आप लोगों के जीके के पच्चीस क्वेश्चन पूछे गए हैं, ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन मुझे मिल गए हैं, कुछ क्वेश्चन मुझे नहीं मिले हैं, एक दो क्वेश्चन है वो आप लोग मुझे कमेंट करके बता देना जो आप लोगों में से किसी भी कैंडिडेट को याद हो और उसने जो थर्ड shift का पेपर दिया है। तो चलिए देख लेते हैं एक एक करके। जो आप लोगों का सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया था, जो मौर्य डायनेस्टी थी वो किस डायनेस्टी के बाद में आई थी। तो इसकी मैंने आप लोगों को एक ट्रिक बताई थी जब मैंने आप लोगों को हिस्ट्री की वीडियो करवाई थी, उसमें मैंने आप लोगों को इसकी ट्रिक बताई थी हसीन मासूका सात। कौन? हसीन मासूका सात। तो इससे आप लोगों की सारी की सारी डायनेस्टी एक ऑर्डर में याद हो जाएगी। क्या क्या थी अब हम लोग देख लेते हैं। है से पहले आप तो हरियक डायनेस्टी आती है, उसके बाद आप लोगों की शिशु नाग डायनेस्टी आती है, एन से आप लोगों की नंद डायनेस्टी आती है जो इसका आंसर भी होगा। नंद डायनेस्टी के बाद आप लोगों की मौर्य डायनेस्टी आती है, फिर आप लोगों की शुंग डायनेस्टी आती है और के से आप लोगों की कन्नव डायनेस्टी आती है और लास्ट में आती है आप लोगों की सातवाहन डायनेस्टी जिसको आंध्र डायनेस्टी भी बोलते हैं। तो ये आप लोगों की सारी डायनेस्टी को ट्रिक करने की बताई थी मैंने आप लोगों को, लर्न करने की ट्रिक दी है। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं इन ए डी बी। तो ए डी बी में डी की फुल फॉर्म पूछी है तो होती है डेवलपमेंट बैंक। और जो ए डी बी है ये कब बना था? नाइनटीन सिक्सटी सिक्स में बना था। इसके प्रेसिडेंट इस समय कौन है? तो मसात सुकु असाकावा है और वाइस वाइस प्रेसिडेंट इसके अशोक लवासा है। और ये आप लोग ये भी ध्यान रखना है, इसको बोलते हैं एशिया की सॉफ्ट लोन विंडो। तो soft loan window of the Asia किस बैंक को बोला जाता है? इसको बोलते हैं एशियन डेवलपमेंट बैंक बोलते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था emerging player in I P L दो हज़ार बाईस। तो दो हज़ार बाईस में इमर्जिंग प्लेयर कौन है? तो ये आप लोगों के उमरान मलिक है। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट पूछा गया है इसमें आप लोगों का सेकंड बैटल ऑफ पानीपत। जो सेकंड बैटल ऑफ पानीपत है वो कब लड़ी गई थी? तो पंद्रह सौ छप्पन में लड़ी गई थी, अकबर एंड हेमू के बीच लड़ी गई थी। और इसमें जीता कौन था? अकबर जीता था। तीनों बैटल पूछी जा चुकी है एफसीआई में। और मैंने जो बैटल की वीडियो बना रखी है दस से बारह मिनट की वीडियो, अगर आप लोग वो वीडियो भी देख लोगे तो आप लोगों का जो बैटल का क्वेश्चन है इसलिए हो जाएगा। सारी बैटल मैंने कवर करवा रखी है दस से बारह मिनट में। उसके बाद नेक्स्ट पूछा गया आप लोगों का lowest layer of the earth atmosphere. जो आप लोगों का अर्थ का जो एटमॉस्फेयर होता है उसमें जो सबसे नीचे वाली लोअर लेयर होती है वो पूछी गई थी। तो ये होती है आप लोगों की ट्रोपोस्फेयर सबसे नीचे होती है। उसके बाद आप लोगों की स्ट्रेटोस्फेयर होती है। आप लोगों से ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ओजोन लेयर एटमॉस्फेयर की अर्थ के किस किस लेयर में होती है, तो वो आप लोगों की स्ट्रेटोस्फेयर में होती है। उसके बाद थर्ड नंबर पर आप लोगों की मेसोस्फेयर आती है और फोर्थ नंबर पर आप लोगों की आइनोस्फेयर आती है। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट पूछा गया था आप लोगों का जो हेलिडे है, जो आप लोगों की हेलिडे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, तो ये आप लोगों की किस स्टेट में पड़ती है? तो ये आप लोगों की पड़ती है वेस्ट बंगाल में। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं, जो मैंने आप लोगों को बुक वाली वीडियो करवा रखी है, सारे हिस्ट्री की बुक करवा रखी है, उससे बाहर बुक आ ही नहीं सकती है, तो आप लोग जाकर के वो वीडियो देख लेना जिनका भी एग्जाम इक्कीस एंड उनतीस को है। सारी हिस्ट्री की इंपॉर्टेंट बुक्स है, दस से बारह मिनट की वीडियो है, वो भी आप लोग देख सकते हैं। उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैं आप लोगों को प्रोवाइड करवा दूंगा। हरिश्चरित किसके द्वारा लिखी गई थी? तो बाणभट्टा के द्वारा लिखी गई थी। एक क्वेश्चन आया था कि किसान विकास जो पत्र था इसको वापस से इंट्रोड्यूस कब किया गया था? तो पहली बार इसको लॉन्च नाइनटीन एटी एट में किया गया था और इसको री लॉन्च बराबर के दो हज़ार चौदह में किया था। अब आपसे ये भी पूछ सकते हैं कि इसमें मिनिमम कितने का इन्वेस्टमेंट करना होता है, तो वन थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट करना होता है। और इसका एम क्या होता है? To invest in the long term saving plan, तो लंबे समय तक सेविंग टर्म के लिए इन्वेस्ट करने का इसका एम होता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि जो आर नाला है ये शिप है is inducted, इसके बारे में क्वेश्चन पूछा गया था। तो इससे जो भी क्वेश्चन हो सकते हैं मैं आप लोगों को बता देता हूं, आप लोग बता देना कि सर इससे इस टाइप का क्वेश्चन पूछा गया था। तो एक टाइप का शिप था और ये कब लॉन्च, कहां से लॉन्च किया गया था? तो चेन्नई में लॉन्च किया गया था। और इसको बनाया किसने था? तो Garden Reach ship builder and engineers, जिसका हेडक्वार्टर कोलकाता में, तो इसने इसको बनाया है। उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोगों का, और ये पहला शिप है आप लोगों का जो आठ एंटी सबमरीन वॉरफेयर, ये एक एंटी सबमरीन वॉरफेयर जो आठ बनाई जानी है, कैसी जो होंगी स्वेलो वाटर क्राफ्ट, उसके अंडर में ये पहली एंटी सबमरीन आप लोगों की वॉरफेयर है जो क्या ना किस नाम से लॉन्च की गई है, ये लॉन्च की गई है आप लोगों की अर्नाला नाम से। अब आप लोग बता देना कि ये क्या है, मैंने आप लोगों को सारे फैक्ट बता दिए, इससे रिलेटेड जो भी हो सकता है आप लोग कंफर्म कर देना कि सर इससे रिलेटेड ये क्वेश्चन आया था। अब देख लीजिए नेक्स्ट पूछा है आप लोगों का जो नाबार्ड का चेयरमैन पूछा है। नाबार्ड मैंने आप लोगों के लिए इतनी बार कवर कर रखा है कि इससे बाहर क्वेश्चन आ ही नहीं सकता। अपॉइंटमेंट में भी कवर किया है, इकोनॉमिक्स में भी कवर किया। नाबार्ड क्या होता है, इसके चेयरमैन पूछा तो श्री साजी के भी लेटेस्ट अपॉइंटमेंट इसका चेयरमैन के है। कब बना था? बारह जुलाई नाइनटीन एट्टी टू को बना था। इसकी जो कमेटी है किसने रिकमेंड किया था? तो शिवरामन कमेटी के रिकमेंडेशन पर बना था। इसकी फुल फॉर्म आप लोगों से पूछी जा सकती है, National Bank for Agriculture and Rural Development. Next इसका आप लोगों को हेडक्वार्टर भी पूछा जा सकता है, तो हेडक्वार्टर इसका होता है मुंबई। तो सारे फैक्ट मैंने आप लोगों को कवर करवा दिए हैं। I hope आप लोगों के लिए नाबार्ड याद करना अब इजिली हो चुका होगा। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं जो एक होती है एम्पायर मैगजीन एक्टर, तो इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा गया था, तो मैं आप लोगों को बता देता हूं। इसमें जो शाहरुख खान जो हमारे only one Indian actor to feature in the Empire magazine की जो टॉप फिफ्टी लिस्ट में ओनली एक्टर इंडियन, उनका नाम है शाहरुख खान है। यही क्वेश्चन था, आप लोग इसको करेक्ट कर देना कमेंट बॉक्स में कि सर यही क्वेश्चन था एग्जैक्टली। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं, एक क्वेश्चन हेट्रोट्रोप से रिलेटेड था, ये क्वेश्चन मुझे नहीं मिला, ये भी आप लोग बताओगे कि हेट्रोट्रोप से रिलेटेड क्या टाइप का क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट देख लेते हैं I P L में मैन ऑफ the match जो फाइनल हुआ था उसमें मैन ऑफ the match किसने जीता था? ये जीता था आप लोगों का हार्दिक पांड्या को दिया गया था man of the match. Next आता है आप लोगों का अर्थ रिजेंबल्स प्लेनेट, अर्थ किसकी तरह एकदम रिजेंबल होती है, एक जैसी दिखते हैं, तो आप लोगों का वीनस होता है, जिसको ट्विन ऑफ अर्थ भी बोलते हैं। वीनस के बारे में सारे फैक्ट मैंने आप लोगों को करवा रखे हैं इसको, ये भी जो मैंने आप लोगों को प्लेनेट वाली वीडियो करवाई थी। उसके बाद देख लेते हैं बेकिंग सोडा का फॉर्मूला पूछा था तो सोडियम बाइकार्बोनेट बोलते हैं, N A H C O three इसका फॉर्मूला होता है। नेक्स्ट देख लेते हैं which of the following is not the central public enterprise. चार एंटरप्राइज दे रखी थी, उनमें से आप लोगों को बताना कौन सी सेंट्रल पब्लिक एंटरप्राइज नहीं है। आप लोगों को याद भी होंगे क्या क्या ऑप्शन थे और आप लोग मुझे बता सकते हैं कि सर इसमें ये वाला ऑप्शन था, तो मैं आप लोगों को इसके करेक्ट करके बता दूंगा कि ये क्वेश्चन इस तरीके से पूछा गया था। नेक्स्ट देख लेते हैं जो एम एस पी होता है, मैंने फुल फॉर्म वाली वीडियो में इसकी फुल फॉर्म भी कराई थी, फिर से आ चुकी है आप लोगों के सामने कि एम एस पी की फुल फॉर्म क्या होती है। तो आप लोगों को मैं बता देता हूँ, फुल फॉर्म से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं मैंने सात आठ मिनट में खत्म कर रखे हैं। पहले पहले जनवरी को, सात जनवरी को और आज भी उसी वीडियो से क्वेश्चन आ रहे हैं, तो आप लोगों को फुल फॉर्म वाली वीडियो भी जाकर के देख सकते हैं, जिनका भी exam twenty one and twenty nine of January को होने वाला है। तो एम एस पी की फुल फॉर्म होती है मिनिमम सपोर्टिंग प्राइस होती है। इसको कौन रिकमेंड करता है? इसको रिकमेंड करता है सी ए सी पी। अब सी ए सी पी की फुल फॉर्म देख लेते हैं क्या होती है, the commission for agriculture cost and price इसकी फुल फॉर्म होती है। कल इकोनॉमिक्स की वीडियो में मैंने आप लोगों के लिए एम एस पी के बारे में इंफॉर्मेशन दी थी। ये ट्वेंटी थर्ड क्रॉप के लिए इशू किया जाता है। जो एक फसल होती है आप लोगों की शुगर कैन, जिसको गन्ना बोलते हैं, इसके लिए एम एस पी नहीं, इसके लिए होता है आप लोगों का एफ आर पी, इसके लिए इशू किया जाता है। उसके बाद देख लेते हैं जो आप लोगों का सी ए सी पी ये कब बना था, नाइनटीन सिक्सटी फाइव में बना था। रिकमेंडेशन ये करता है और जो फाइनल डिसीजन लेती है ये भी पूछा जा सकता है आप लोगों के लिए कि एम एस पी का जो फाइनल डिसीजन है वो कौन लेता है, तो ये लेता है आप लोगों का cabinet committee on economics affair, ये लेती है आप लोगों का क्या फाइनल डिसीजन किसका, एम एस पी के लिए। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं एटीन आया था government scheme for elder person. तो एल्डर पर्सन के लिए कौन सी गवर्नमेंट स्कीम चल रही है, तो ये चलिए प्रधानमंत्री वय वंदना योजना चल रही है। पूरी इन्फॉर्मेशन मैंने दे रखी है आप लोगों को स्कीम वाली वीडियो में, बीस से बाईस मिनट में सारी सारी स्कीम कवर कर रखी है गवर्नमेंट स्कीम, उससे बाहर अभी तक कोई भी स्कीम नहीं आई है। एक आध क्वेश्चन आप लोगों का बाहर बोल सकते हैं। उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट होता है आप लोगों का the newspaper Kesari. जो केसरी न्यूज़पेपर है किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था, तो ये बाल गंगाधर तिलक के द्वारा स्टार्ट किया गया था। नेक्स्ट आप लोगों से पूछ सकते हैं मराठा, जो मराठा न्यूज़पेपर था वो किस लैंग्वेज में था, तो वो आप लोगों को बताना, वो गुजराती लैंग्वेज में था मराठा पेपर, और वो भी किसके द्वारा, बाल गंगाधर तिलक के द्वारा ही जारी किया गया था। तो मराठा एंड केसरी ये दो न्यूज़पेपर है जो किसने, बाल गंगाधर तिलक के द्वारा इशू किए गए थे। महाराष्ट्र में एक उत्सव मनाया जाता है गणपति उत्सव, जो गणपति उत्सव है वो भी किसने स्टार्ट किया था, तो वो भी बाल गंगाधर तिलक के द्वारा ही स्टार्ट किया गया था। एक पूछा गया था पास से रिलेटेड कि नथुला पास किस स्टेट में पड़ता है, तो ये आप लोगों का सिक्किम में पड़ता है। जैलेपीला, तो जैलेपीला पास भी आप लोगों का कहाँ पड़ता है, सिक्किम में पड़ता है। तो ये दो तीन पास है, मैं आप लोगों को करवा दूंगा किसी और वीडियो में, आप लोग बता देना कि सर जो जो आप लोगों को आज न्यू न्यू टॉपिक देखने को मिले हैं उन न्यू टॉपिक पर भी हमें जल्दी से जल्दी वीडियो प्रोवाइड करवा दीजिए। Largest producer of the groundnut, जो आपकी मूंगफली होती है उसका सबसे ज्यादा नंबर वन प्रोडक्शन किस स्टेट में होता है। कल ही आप लोगों के लिए एक प्रोडक्शन की वीडियो डाली थी, उसी से अभी तक दोनों शिफ्टों में दो क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। एक में पूछा गया था आप लोगों का Largest producer of the groundnut ये आप लोगों का गुजरात होगा। और जो सेकंड शिफ्ट में पूछा गया था जो सैफरॉन जो केसर होता है उसका लार्जेस्ट प्रोडक्शन कौन है, तो दोनों आप लोगों के क्वेश्चन उसी वीडियो से आ गए हैं। वो वीडियो मैंने आप लोगों को कल ही प्रोवाइड करवाई थी। लास्ट पूछा गया था which of the following is the herbivorous, तो चार ऑप्शन दे रखे थे, उनमें से आप लोगों को बताना था कि कौन सा हर्बीवोरस है। आप लोग कंफर्म करके बताना कि हाँ यही सर ऑप्शन थे, तो मैं आप लोगों के लिए इसका आंसर कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा। तो ये ट्वेंटी टू क्वेश्चन थे। तो आप ये बाकी के जो तीन क्वेश्चन रहते हैं ये मुझे नहीं मिले हैं, तो इनमें से किसी भी क्वेश्चन में एरर है वो आप लोग करेक्ट कर देना। जो तीन क्वेश्चन मुझे याद नहीं है, मुझे नहीं मिले, उन तीन क्वेश्चन को आप लोग कमेंट कर देना कि सर ये तीन क्वेश्चन थे जो थर्ड शिफ्ट में पूछे गए हैं, जो भी कैंडिडेट थर्ड शिफ्ट वाले इस वीडियो को देख रहे हैं। तो ये कंप्लीट एनालिसिस थी जीके के पच्चीस क्वेश्चन की थर्ड शिफ्ट में। नेक्स्ट आप लोगों की जो शिफ्ट होगी, लास्ट शिफ्ट होने वाले शिफ्ट फोर, उसके भी जीके के पच्चीस क्वेश्चन हम लोग कवर कर लेंगे। अगर आप लोगों को मेरी ये एनालिसिस जो है ये पसंद आती है और मेरा जो कंटेंट है ये पसंद आता है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, और अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। जल्द ही मैं आप लोगों के लिए मेंस के लिए एक प्रॉपर स्ट्रेटेजी तैयार करने वाला हूं कि हम लोग मेंस की प्रिपरेशन कैसे करने वाले हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, thank you. Hello friends, welcome to High Study. F C I Food Corporation of India की ओर से एक एग्जाम कंडक्ट करवाया जा रहा है असिस्टेंट ग्रेड थ्री के लिए। इसकी आज फोर्टीन ऑफ जनवरी की चारों शिफ्ट कंप्लीट हो चुकी है। चारों शिफ्टों की एनालिसिस मेरे द्वारा एक एक करके कर दी गई है। हर एक शिफ्ट में जीके के पच्चीस क्वेश्चन पूछे गए हैं, उनकी भी अलग से एनालिसिस की गई है। और इस वीडियो में हम लोग जो आप लोगों की लास्ट शिफ्ट है, जो आप लोगों की फोर्थ शिफ्ट हुई है, उसमें जो जीके के पच्चीस क्वेश्चन पूछे गए हैं उनकी एनालिसिस हम लोग करने वाले हैं। ऑलमोस्ट सारे मुझे क्वेश्चन मिल चुके हैं, एक या दो क्वेश्चन है वो मुझे नहीं मिला है। वो क्वेश्चन आप लोगों में से किसी भी कैंडिडेट को याद है तो वो कैंडिडेट कमेंट कर सकता है कि सर ये क्वेश्चन आप लोगों का फोर्थ शिफ्ट में पूछा गया है। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं एक एक करके क्या क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं। सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया जो अकबरनामा बुक थी ये किसके द्वारा लिखी गई थी, तो Akbarnama book is written by the Abul Fazl. History में मैंने एक बुक्स की वीडियो करवाई थी, आप लोगों को जा करके देख लीजिए। जिनका भी एग्जाम इक्कीस एंड ट्वेंटी नाइन को है, उससे बाहर अभी तक भी किसी भी शिफ्ट में बुक नहीं आई है, मैंने सारी की सारी करवा रखी है। उसके बाद नेक्स्ट आप लोगों का आता है नाबार्ड। जो नाबार्ड था इसके बारे में पूछा गया था कि नाबार्ड में आप लोगों का आर स्टैंड फॉर के बारे में पूछा कि नाबार्ड में आर का क्या मतलब है। तो मैंने जो आप लोगों को कराया था कि नाबार्ड मैंने आप लोगों को थर्ड शिफ्ट में भी कराया था नाबार्ड के बारे में, और फिर से आप लोगों का जो नाबार्ड है वो आ चुका है। तो इसमें आप लोगों की जो आर आर की फुल फॉर्म पूछे कि आर क्या है, जो आर है इसमें आप लोगों का ये होता है आप लोगों का रूरल, क्या होता है, रूरल होता है। तो मैं पूरी फुल फॉर्म बता देता हूँ आप लोगों की, इस आर का फुल होता है rural. National Bank for Agriculture and Rural Development कब बना था, ये आप लोगों का बना था बारह जुलाई नाइनटीन एट्टी टू को बना था। किसकी कमेटी पर बना था, तो आप लोग शिवरामन कमेटी पूछी जाएगी आप लोगों से कि किस कमेटी के रिकमेंडेशन पर बना था, तो शिवरामन कमेटी के रिकमेंडेशन पर बना था। और इसके जो अभी हेड है ये भी आप लोग याद रखना कि करंट में इसके हेड कौन है, तो इसके हेड है आप लोगों के साजी, कौन है साजी, इसके हेड है कौन है साजी, आप लोग ध्यान रख लेना कौन है, श्री साजी केवी। मैं आप लोगों को लिख देता हूँ शाहजी केवी। ये इसके करंट में किसके, नाबार्ड के हेड है। ये आप लोग जरूर ध्यान रख लेना, आप लोगों से पूछा जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट पूछा गया है आप लोगों का जो एन डी बी है, ये सबसे पहले आप लोगों को एन डी बी की फुल फॉर्म पता होनी चाहिए। जो एन डी बी है नेशनल डेवलपमेंट बैंक है, ये आप लोगों का क्या है, नेशनल डेवलपमेंट बैंक है ये। इसका हेडक्वार्टर पूछा था कहाँ से है, तो इसका जो हेडक्वार्टर है वो आप लोगों का कहाँ है, वो शंघाई में पड़ता है। कहाँ पर पड़ता है, शंघाई में। कहाँ पड़ता है, शंघाई में पड़ता है एन डी बी का हेडक्वार्टर। उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट आता है आप लोगों का, नेक्स्ट आप लोगों का जो बारदोली मूवमेंट है, बारदोली मूवमेंट कब हुआ था, तो ये नाइनटीन ट्वेंटी एट में हुआ था। और इसको लीड किसने किया था, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने किया था। ये भी मैंने आप लोगों को कल ही की वीडियो में कराया था, जब मैंने आप लोगों के कल हिस्ट्री के क्वेश्चन करवाए थे टॉप टू हंड्रेड। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं भगत सिंह के भगत सिंह के साथ कौन थे जिन्होंने जो आपकी ब्रिटिश की पार्लियामेंट थी उस समय नाइनटीन ट्वेंटी एट में बॉम्ब फेंका था, तो उनके साथ थे बटुकेश्वर दत्त। कौन थे, बटुकेश्वर दत्त थे। और ये इंसिडेंट कब हुआ था, तो नाइनटीन ट्वेंटी एट में ये इंसिडेंट हुआ था। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं which animal breathe through skin and lungs, कौन सा ऐसा एनिमल है जो स्किन से भी एंड लंग्स से भी दोनों से वो करते हैं, सांस लेते हैं, तो ये आप लोगों के होते हैं एम्फीबियन। तो एम्फीबियन में आप लोगों का फ्रॉग आता है। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं Second largest coast line state पूछा था। अगर पहला पूछे तो आप लोगों को गुजरात होता है, सेकंड पूछे तो आप लोगों का आंध्र प्रदेश होता है। नेक्स्ट देख लेते हैं साहित्य अकेडमी अवार्ड दो हज़ार बाईस पूछा गया था, तो इसमें पूछा कि इंग्लिश में किसको मिला है, तो इंग्लिश में पूछा गया होगा तो अनुराधा रॉय को होगा। नेक्स्ट आप लोगों से उर्दू में पूछा जा सकता है, तो उर्दू में आप लोगों का हो जाएगा अंशी अशफाक हो सकता है। और नेक्स्ट अगर आप लोगों का संस्कृत में पूछा जाए तो आप लोगों का जनार्दन प्रसाद पांडे होगा। तो आप लोगों को ध्यान रखना है, आप लोगों से किसी में भी पूछा जा सकता है, हिंदी, इंग्लिश, उर्दू, संस्कृत, ये पांच लैंग्वेज होती हैं, इन्हीं में आप लोगों को ध्यान रखना है कि किस में आप लोगों को दिया गया है। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं जो आप लोगों की जो प्रेशर की यूनिट है, तो प्रेशर की यूनिट क्या होती है, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन था आप लोगों का which joint join the neck to the head, तो आप लोग कौन सा ज्वाइंट होता है जो नेक को हेड से जो जोड़ता है, तो ये ज्वाइंट आप लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे कि ये ज्वाइंट कौन होता है, कौन सा होता है। उसके बाद नेक्स्ट पूछा था कॉफी का नंबर वन प्रोडक्शन स्टेट पूछा था, अगर स्टेट पूछे तो कर्नाटका हो जाएगा, वर्ल्ड में पूछे तो ब्राजील हो जाएगा। मैंने कल ही आप लोगों को एग्रीकल्चर प्रोडक्शन की वीडियो करवाई थी, सारे के सारे क्वेश्चन आप लोगों को हर एक शिफ्ट में आज वहां से देखने को मिल रहा है, सारे मैंने ऑलरेडी कवर करवा रखे हैं। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं the Indian state having the largest international boundary, किस स्टेट की लार्जेस्ट इंटरनेशनल बाउंड्री आप लोगों का हो जाएगा वेस्ट बंगाल हो जाएगा। नेक्स्ट आता है when was the Lahore session, जो लाहौर सेशन ये कब हुआ था, ये आप लोगों का नाइनटीन ट्वेंटी नाइन में हुआ था, कौन सा, लाहौर सेशन। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं which planet nearest to the sun, sun के जो नियरेस्ट है ये कौन सा प्लेनेट आता है, तो मरकरी आता है। ये भी मैंने आप लोगों को मरकरी जो आप लोगों की यूनिवर्स एंड प्लेनेट वाली वीडियो करवाई थी उसमें करवाया था। उसके बाद father of the Gautam Buddha तो कौन थे, तो शुद्धोधना थे।
नेक्स्ट आता है आप लोगों का जनवरी दो हज़ार तेईस में which country has the chief guest. जो आप लोगों का जनवरी दो हज़ार तेईस है चल रहा है, तो छब्बीस जनवरी को हमारे चीफ गेस्ट कौन सी कंट्री के होंगे, तो अब्दुल फतेह अल सीसी होंगे, इजिप्ट कंट्री के प्रेसिडेंट है। अगर आप लोगों से पूछे जाए कि कोप सत्ताईस कहाँ पर होगी, तो कोप सत्ताईस आप लोगों की इजिप्ट का एक शहर पड़ता है शेख शर्मल शेख, तो शर्मल शेख शहर है, यहाँ पर आप लोगों की कोप सत्ताईस होगी। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं ओल्डेस्ट नेशनल पार्क पूछा है इंडिया में, तो ये कौन सा होता है, इसका नाम होता है जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। जब ये शुरू में बना था तो इसका नाम होता था sir Malcolm Hailey national park. तो ये नाइनटीन थर्टी सिक्स में बना था, सबसे पहला आप लोगों का नेशनल पार्क है, ये ओल्डेस्ट नेशनल पार्क है। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं, एक क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया था, प्रधानमंत्री सड़क बीमा योजना से क्वेश्चन पूछा गया था, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, तो कौन सी पूछी गई थी, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना से क्वेश्चन पूछा गया था। क्या क्वेश्चन था आप लोग बता सकते हैं, मैं इसकी सारी डिटेल आप लोगों को करवा देता हूँ। ये योजना दो हज़ार पंद्रह में लॉन्च की गई थी और इसका जो एज क्राइटेरिया अठारह टू सेवेंटी है और इसका जो एनुअल प्रीमियम है चेंज किया गया है, पहले बारह रुपये हुआ करता था, अब ट्वेंटी रुपीज़ हो गया। तो इनमें से जो भी क्वेश्चन था आप लोग बता देना कि सर इस योजना से ये क्वेश्चन पूछा गया था, या फिर हो सकता है कि ये वाली योजना पूछी गई हो आप लोगों से, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, ये आप लोगों की दो हज़ार सोलह में लॉन्च की गई थी। इसमें इंश्योरेंस मिलता है क्रॉप का। अगर आप लोगों की रबी की क्रॉप है तो आप लोगों को डेढ़ परसेंट इंश्योरेंस होगा, अगर आप लोगों को खरीफ की फसल है तो आप लोगों को दो परसेंट इंश्योरेंस देना पड़ेगा उसका। ये आप लोगों का बीमा कौन सी, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है। अगर ये वाली होगी तो इनमें से आप लोगों का होगा, अगर ऊपर वाली योजना पूछी गई होगी तो इनमें से ही कोई ना कोई क्वेश्चन पूछा गया होगा। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं जो चिल्का लेक है, तो चिल्का लेक कहाँ पर उड़ीसा स्थित है, तो ये आप लोगों की उड़ीसा में स्थित है चिल्का लेक। अगर आप लोगों को पूछे भीतरकनिका नेशनल पार्क कहाँ से है, तो आप लोगों का हो जाएगा उड़ीसा हो जाएगा। तो ये भी याद रख लेना, भीतरकनिका नेशनल पार्क। उसके बाद याद रखना एक होता है ओलेव रिडले टर्टल, जो ओलेव रिडले टर्टल है ये भी कहाँ पर पाया जाता है, ये भी आप लोगों का कहाँ पर उड़ीसा में ही पाया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं पूमा की ब्रांड एम्बेसडर पूछा इंडिया में कौन है, तो पूमा की ब्रांड एम्बेसडर इंडिया में कौन है, तो ये है आप लोगों की अनुष्का शर्मा। ये दो हज़ार बाईस में दिसंबर की अपॉइंटमेंट है, दिसंबर में ही इनका मतलब ये नियुक्त की गई थी, किसकी, पूमा की brand ambassador. Which state Vadnagar include in the tentative list of UNESCO, तो कौन सा स्टेट का वाडानगर शहर को यूनेस्को की टेंटेटिव लिस्ट में इंक्लूड किया गया, तो ये आप लोगों का हो जाएगा गुजरात का शहर। तो ये ट्वेंटी क्वेश्चन थे, ऑलमोस्ट मैंने आप लोगों के साथ सारे शेयर कर दिए हैं। अब जो भी क्वेश्चन बचते हैं आप लोगों के पांच क्वेश्चन बचते हैं, twenty one, twenty three, twenty four and twenty five. इन पांच क्वेश्चन में से भी किसी भी कैंडिडेट को अगर ये क्वेश्चन याद है तो वो कैंडिडेट कमेंट करके बता सकता है कि सर ये पांच क्वेश्चन पूछे गए थे। फिर जैसे ही मेरे पास सारे शिफ्टों के हर एक क्वेश्चन आ जाएंगे, मैं आप लोगों के लिए एक कंपाइलेशन की हंड्रेड क्वेश्चन की वीडियो बना दूंगा, वो आप लोगों को मॉर्निंग तक मिल जाएगी, जो फोर्टीन ऑफ जनवरी को हंड्रेड क्वेश्चन पूछे गए जीके के। तो ये आप लोगों की फोर्थ शिफ्ट की जीके की एनालिसिस थी। हो सकता है कि इनमें से कोई क्वेश्चन में एरर हो, क्योंकि मैंने आप लोगों के कलेक्ट किए हैं, तो आप लोग कमेंट करके करेक्ट कर देना कि सर इस क्वेश्चन में ये एरर है। बाकी क्वेश्चन एकदम हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट है मेरी तरफ से, और जो इनका सोल्यूशन दिया गया है वो भी एकदम करेक्ट है।
अगर आप लोगों को मेरे द्वारा की गई एनालिसिस पसंद आती है तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। नेक्स्ट वीडियो आप लोगों की कट ऑफ पर आने वाली है कि इसकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रहने वाली है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, thank you. Welcome to high study. F C I Food Corporation of India की ओर से एक एग्जाम कंडक्ट करवाया जा रहा है असिस्टेंट ग्रेड थ्री के लिए। सात जनवरी को इसकी चारों shift कंप्लीट हो चुकी है। तो इस वीडियो में हम लोग जितनी भी चारों shift हुई है, हर एक shift में पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो टोटल हंड्रेड क्वेश्चन मुझे मिल गए हैं। सारे मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, विद एक्स्ट्रा फैक्ट भी बताऊंगा, जिससे जिनका भी एग्जाम अपकमिंग shift में होने वाला है फोर्टीन को, इक्कीस को एंड ट्वेंटी नाइन को, वहाँ से आप लोगों को फ़ायदा होगा। तो ये जो एग्जाम है सात जनवरी को कंडक्ट करवाया गया है और जो टोटल shift है यहाँ पर हुई आप लोगों की चार shift कंडक्ट करवाई गई है। और जो जीके के टोटल हंड्रेड क्वेश्चन बनते हैं तो सारे के सारे क्वेश्चन मुझे मिल गए हैं, तो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। सबसे पहले हम लोग देखेंगे जो shift थर्ड थी आप लोगों की, shift थर्ड है ये। कभी आप लोग देखें कि सर shift थर्ड नहीं मिली, तो shift थर्ड सबसे पहले देख रहे हैं हम। तो shift थर्ड में एक एक करके सारे क्वेश्चन देख लेते हैं। जो सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया था, which river is known as the Ganga of South India. तो दक्षिण भारत की गंगा किसको कहा जाता है? तो कावेरी रिवर को कहा जाता है। अगर क्वेश्चन आता है who is known as the South Ganga, दक्षिण गंगा, खाली दक्षिण गंगा आ जाए तो आप लोगों का आंसर गोदावरी हो जाएगा। अगर आ जाए दक्षिण भारत की गंगा तो आप लोगों का आंसर रहेगा कावेरी हो जाएगा। उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन था आप लोगों का highest peak of the Eastern Ghat. जो ईस्टर्न घाट है आप लोगों का, उसकी सबसे हाईएस्ट पीक के बारे में पूछा गया था, तो आप लोगों की क्या क्या बनती है? महा जो महेंद्रगिरी है उड़ीसा में, ये आप लोगों की ईस्टर्न घाट की सबसे हाईएस्ट पीक है। जो वेस्टर्न घाट है उसकी हाईएस्ट पीक आप लोग कमेंट करके बताएंगे। मे भी हो सकता है कि अगले वाले shift में आप लोगों को वेस्टर्न घाट की हाईएस्ट पीक पूछ सकता है। उसके बाद आप लोगों को बताना है इंडिया की जो सबसे बड़ी कैनाल, जो भारत की सबसे बड़ी कैनाल पूछी थी, तो ये आप लोगों की इंदिरा गांधी कैनाल है, हर कोई जानता है इसको, मोस्ट इंपॉर्टेंट रिपीटेड क्वेश्चन है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, which state known as the largest forest cover area. सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट का जो एरिया है किस स्टेट में पड़ता है? मध्य प्रदेश में पड़ता है। लेकिन अगर क्वेश्चन आए कि सबसे ज़्यादा परसेंटेज के हिसाब से फॉरेस्ट कवर किस स्टेट में, तो आप लोगों का आंसर चेंज हो जाएगा। उस समय आप लोगों का आंसर हो जाएगा मिजोरम। ध्यान रखना, अगर ओवरऑल एरिया के हिसाब से तो मध्य प्रदेश है, परसेंटेज के हिसाब से तो आप लोगों का मिजोरम हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं, अशोका किसका सन था? अशोका बिंदुसार का सन था। इसकी ट्रिक भी मैंने आप लोगों को बताई थी, आप लोगों को कैसे याद रखना है फिर से बता देता हूँ। ए बी सी, जो आप लोगों की मौर्य डायनेस्टी थी उसके फाउंडर थे चंद्रगुप्त मौर्य, उसके बेटे थे बिंदुसार और उसके बेटे थे अशोक। तो इसका जो आंसर होगा बिंदुसार। I hope ये ट्रिक आप लोगों को याद भी रहेगी। उसके बाद था जो आप लोग गांधी जी थे, उन्होंने पहला सत्याग्रह मूवमेंट किस कब स्टार्ट किया था? तो गांधी जी ने अपना जो पहला सत्याग्रह मूवमेंट स्टार्ट किया था वो चंपारण सत्याग्रह था और नाइनटीन सेवेंटी में स्टार्ट किया था, नाइनटीन सेवनटीन मतलब सत्रह में।
उसके बाद कुछ और मूवमेंट है जो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होंगे, जिनका एग्जाम अपकमिंग शिफ्ट में होगा, वो आप लोग याद रख सकते हैं। जो नेक्स्ट आप लोगों का खेड़ा सत्याग्रह, ये आप लोगों का उन्नीस सौ अट्ठारह में हुआ था और गुजरात में हुआ था। अहमदाबाद मिल स्ट्राइक ये भी गुजरात में हुई थी, उन्नीस सौ अट्ठारह में हुई थी। नेक्स्ट आप लोगों का था नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, तो ये आप लोगों का उन्नीस सौ बीस में हुआ था। अगर आए क्वेश्चन आप लोगों का नॉन खिलाफत मूवमेंट, तो नॉन खिलाफत मूवमेंट भी आप लोग याद रखना, ये भी उन्नीस सौ उन्नीस में ही हुआ था। तो नॉन खिलाफत मूवमेंट कब हुआ था? उन्नीस सौ उन्नीस में ही हुआ था। नेक्स्ट ये आप लोगों को याद रखना है सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट आप लोगों का उन्नीस सौ तीस में। दांडी मार्च कब स्टार्ट हुआ था? उन्नीस सौ तीस में हुआ था, बारह मार्च। उसके बाद एक फैक्ट और आप लोग याद रखना, क्विट इंडिया मूवमेंट, जो क्विट इंडिया मूवमेंट है वो कब हुआ था? वो होता आप लोगों का उन्नीस सौ बयालीस में। कब हुआ था? उन्नीस सौ बयालीस में। कहाँ से हुआ था? तो महाराष्ट्र में एक जगह पड़ती है ग्वालियर टैंक, तो ग्वालियर टैंक से आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को आप लोगों का क्विट इंडिया मूवमेंट स्टार्ट किया गया था। और वहीं पर एक स्लोगन भी दिया गया था, do and die. Do and die का स्लोगन किसने दिया था? ये आप लोगों को कमेंट करके बताना कि ओरिजिनली do and die का स्लोगन है किसने दिया था। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सात आप लोगों का, जो P M does not work as a finance minister. कुछ पी एम ऐसे हैं जिन्होंने प्राइम मिनिस्टर के साथ साथ फाइनेंस मिनिस्टर के लिए भी वर्क किया, तो ऐसा कौन से पी एम है जो एज ए फाइनेंस मिनिस्टर की तरह वर्क नहीं किया? तो ये आप लोगों के चौधरी चरण सिंह है जिन्होंने पी एम तो थे लेकिन ये फाइनेंस मिनिस्टर की तरह एक्ट एज नहीं किया। बाकी जो आप लोगों के P M Morarji Desai P M and finance minister दोनों रह चुके हैं। वी पी सिंह भी आप लोगों का prime minister and finance minister दोनों रह चुके हैं। मनमोहन सिंह तो आप लोग जानते ही हैं, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर आठ पूछा गया है, How many printing press in India. अगर पूछे कि कितनी प्रिंटिंग प्रेस है इंडिया में तो चार है। कितनी क्वाइन, जो क्वाइन की जो मिंटिंग प्रेस है वो कितनी है, वो भी चार है। अगर पूछे आर बी आई ओन कितनी है तो दो हो जाएगा। अगर पूछे कि आर बी आई ओन कितनी है, दो, आर बी आई ओन दो हो जाएगी। और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ओन कितनी है, जिनकी जिनका जो ओनर है वो कहना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में दो है, तो टोटल कितनी है, चार। तो चार ही आप लोगों की प्रिंटिंग कॉइन हो जाएगी और चार ही आप लोगों की प्रेस वाली हो जाएगी। तो चारों आप लोगों को याद रखना है। उसके बाद there are the currently four printing press, मैंने आप लोगों को बता दिया है। आप लोगों को याद भी रखना है कि चारों प्रिंटिंग प्रेस कहाँ कहाँ पर है। India where currency notes are printed कहाँ का, एक तो आप लोगों का देवास महाराष्ट्र में पड़ता है, सालबोनी, नासिक एंड मैसूर। ये तो चार आप लोगों की प्रिंटिंग प्रेस है। इनमें से दो तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की है, दो इनमें आर बी आई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की। फर्दर फोर चार आप लोगों की मिंट कॉइन है वो कहाँ कहाँ है आप लोगों की, एक तो कोलकाता, हैदराबाद, मुंबई एंड नोएडा, ये चार आप लोगों की मिंट जहाँ पर कॉइन मिंट किए जाते हैं वो है। उसके बाद एक जगह और आप लोग याद रखना होशंगाबाद, जो ये होशंगाबाद जगह है ये मध्य प्रदेश में पड़ती है। और यहाँ क्या होता है, यहाँ आप लोगों का जो सिक्योरिटी पेपर है, जो सिक्योरिटी पेपर है, पेपर सिक्योरिटी पेपर वो वो बनता है कहाँ पर, मध्य प्रदेश के होशंगाबाद में। ये आप लोग याद रखना सिक्योरिटी पेपर। उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट आता है आप लोगों का क्वेश्चन नंबर नाइन आता है, which of the following part is not in eye. चार पांच पार्ट दे रखे थे, आप लोगों को बताना था कि इनमें से कौन सा पार्ट जो है आई के अंदर में नहीं आता। तो ये सारे आई के पार्ट है, आप लोग देख लेना कि कौन सा इनमें से नहीं था।
क्वेश्चन नंबर टेन था लाइंस ऑन the leaf, जो आप लोगों की पत्तियां होती हैं उन पर जो लाइंस बनी होती है उनको क्या कहते हैं, उनको वेन्स बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन देख लेते हैं, who win the Miss World title, जो मिस वर्ल्ड टाइटल दो हज़ार बाईस का किसने जीता, तो ये सरगम कौशल ने जीता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मैंने आप लोगों को अवार्ड वाली वीडियो में ये वाला क्वेश्चन भी कराया था और नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेल्व भी कराया था मैंने अवार्ड वाली वीडियो में, और इंपॉर्टेंट भी बताया था आप लोगों को कि पेटा दो हज़ार बाईस of the person of the year India की तरफ से किसको दिया गया है, तो सोनाक्षी सिन्हा को दिया गया है। तो जिनका भी एग्जाम चौदह, इक्कीस और उनतीस को, वो अवार्ड्स वाली वीडियो एक बार जरूर देख कर जाए, मुश्किल से दस पंद्रह मिनट की वीडियो होगी। अगर आप लोग वो वीडियो देख लेते तो आप लोगों का जो अवार्ड का क्वेश्चन है वो कभी भी रॉन्ग नहीं होगा। उसमें हमने दो हज़ार बाईस के सारे अवार्ड कवर कर लिए थे। उसके बाद एक क्वेश्चन पूछा गया था लियो एरिक वर्डाकर ये किसके किस कंट्री के पी एम बने हैं, तो इंडियन ओरिजिन के पी एम है, तो इसलिए क्वेश्चन पूछा गया था, तो ये आयरलैंड के पी एम बने हैं। उसके बाद नेक्स्ट आता है who win the golden ball award in FIFA दो हज़ार बाईस, तो फीफा से हर एक शिफ्ट में क्वेश्चन देखने को मिला, तो गोल्डन बॉल किसको दिया गया, तो लियोनेल मेसी को दिया गया है। जल्दी हम लोग फीफा पे जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं उसकी एक वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आऊँगा, लेकिन उसके लिए आप लोग मुझे कमेंट कर देना कि सर हमें फीफा पर एक वीडियो चाहिए है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन था founder of the Ghulam dynasty, या तो आप इसको गुलाम डायनेस्टी बोलो या इसको मुमलक डायनेस्टी बोलो या फिर इसको स्लेव डायनेस्टी बोलो। इसके फाउंडर कौन थे, कुतुबुद्दीन ऐबक थे, याद रखना। और कब किस ईयर में फाउंड किया था, तो बारह सौ छह भी आप लोग याद रख सकते हो, और कब से कब तक, बारह सौ नब्बे तक आप लोगों की जो स्लेव डायनेस्टी थी इसने रूल किया था। बारह सौ नब्बे में तुगलक डायनेस्टी आती है जिसने तेरह सौ बीस तक रूल किया था। फिर बारह सौ छियानवे में कौन रूल करता है, अलाउद्दीन खिलजी। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मार्केट रिफॉर्म कौन लेकर आया था, अलाउद्दीन खिलजी। अलाई दरवाजा कौन किसने बनाया था, अलाउद्दीन खिलजी। ये भी आप लोग क्वेश्चन रिपीटेड है। उसके बाद मार्केट रिफॉर्म मैंने बता दिया, और तेरह सौ सोलह से तक आप लोग अलाउद्दीन खिलजी जो है वो रूल करते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देख लेते हैं, बैटल ऑफ हल्दी घाटी ये कहाँ पर लड़ी गई थी, तो पंद्रह सौ छिहत्तर में बैटल ऑफ हल्दी घाटी लड़ी गई थी। मैंने आप लोगों को सारी बैटल करवा रखी एक ही वीडियो में, दस बारह मिनट की वो वीडियो है। अगर आप लोग बैटल वाली वीडियो देख लेते तो आप लोगों की कोई भी बैटल उससे बाहर नहीं जाएगी, सारी की सारी बैटल मैंने उसमें कवर करवा दी थी। उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट आप लोग क्वेश्चन था, एयर के पास निन्यानवे परसेंट जो कंपोजिशन होता है नाइट्रोजन का होता है, तो बाकी जो रिमेनिंग है वो कौन सी गैस होती है, तो ये आप लोगों की ऑक्सीजन होती है। क्वेश्चन नंबर अठारह देख लेते हैं, which of the following substance does not finish, कौन सा ऐसा सब्सटेंस है जो मतलब हमेशा रहेगा, तो ये आप लोगों का इनएग्जॉस्टेबल है, एयर है, ये हमेशा रहेगी। बाकी जो फॉरेस्ट वगैरह है, पेट्रोलियम, ये फिनिश हो जाएंगे। नीति आयोग कब बना था, तो ये बना था आप लोगों का एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह को। इससे पहले क्या हुआ करता था, इससे पहले आप लोगों का प्लानिंग कमीशन हुआ करता था, और प्लानिंग कमीशन कब अबोलिश किया गया था, दो हज़ार चौदह में। फिर दो हज़ार पंद्रह में एक नई बॉडी बना दी थी नीति आयोग। नीति आयोग के जो चेयरपर्सन हमेशा प्राइम मिनिस्टर रहते हैं, आप लोगों को याद रखना है। और इस समय इसके वाइस चेयरपर्सन कौन है, तो सुमन बेरी, और सी ई ओ कौन है आप लोगों के नीति आयोग के, परमेश्वरन अय्यर, ये भी आप लोग याद रखना। उसके बाद क्वेश्चन नंबर बीस पूछा गया था, तो यू आई, इसकी फुल फॉर्म आप लोगों को पता होनी चाहिए। एक शिफ्ट में पूछा गया था कि आई का क्या मतलब होता है, तो unique identification development authority, unique identification development authority of India. इसके जो पहले चेयरपर्सन थे ये कौन थे, नंदन नीलेकनी थे। आधार एक्ट कब आया था, आप लोग मुझे कमेंट करके बताना। आधार एक्ट ये मैंने आप लोगों को ऑलरेडी एक वीडियो में बता रखा है।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आप लोगों का, जो सुकन्या समृद्धि योजना है इसमें जो गर्ल्स की जो मैक्सिमम एज है कितनी तक वो इनरोल कर सकती है, तो दस टेंथ होता है। नेक्स्ट था क्वेश्चन नंबर बाईस, जो आप लोगों के नालंदा महाविहार जो यूनेस्को साइट है, ये हेरिटेज साइट है, ये किस स्टेट में रहती है, तो ये आप लोगों के बिहार में पड़ती है, ये आप लोग याद रखना। और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पूछा गया था जो आप लोगों का सबसे ब्राइटेस्ट प्लेनेट कौन सा है, तो ये वीनस है। कल ही मॉर्निंग में मैंने प्लेनेट वाली वीडियो डाली थी, उसी वीडियो से तीन से चार क्वेश्चन डायरेक्टली उठ कर आए थे, तो जो भी कैंडिडेट वो वीडियो देख कर गए थे वो ये क्वेश्चन करेक्ट करके आए होंगे। वीनस के दो तीन क्वेश्चन मैंने उसी वीडियो में बता दिए थे और लगभग सात आठ मिनट की वो वीडियो थी। उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट आता है आप लोगों का इनएग्जॉस्टिबल, तो मैंने आप लोगों को बता दिया एयर होता है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव था, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, ये किसने लिखा है, तो ये मोहम्मद इकबाल ने लिखा है। मैंने एक वीडियो प्रोवाइड करवाई थी आप लोगों को सात से आठ मिनट की, नेशनल सिंबल ऑफ इंडिया, उसमें मैंने आप लोगों को ये क्वेश्चन करेक्ट करवाया था। सारे के साथ सात आठ मिनट की थी, सब चीज़ कवर करवा दी थी और बोला भी था कि यहाँ से क्वेश्चन जरूर देखने को मिल रहा है, तो वही क्वेश्चन आप लोगों का आप लोगों का सात जनवरी को थर्ड शिफ्ट में पूछ लिया गया है। ये थर्ड शिफ्ट के ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन थे, इनमें से कोई भी क्वेश्चन ऐसा है जो नहीं था उसके लिए आप लोग कमेंट कर सकते हैं और करेक्ट क्वेश्चन बता सकते हैं कमेंट में कि थर्ड शिफ्ट में सर ये वाला क्वेश्चन रॉन्ग है और इसकी जगह ये वाला क्वेश्चन पूछा गया था। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट शिफ्ट देख लेते हैं। ये है आप लोगों की शिफ्ट फोर, ये कौन सी है, अब ये शिफ्ट फोर है आप लोगों की। तो शिफ्ट फोर में जीके के जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं वो हम लोग देख लेते हैं। कौन सी शिफ्ट में आप लोगों को बता देता हूँ, शिफ्ट फोर। शिफ्ट फोर में जो पहला क्वेश्चन पूछा गया था, था आप लोगों का जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी जो होती है, मॉनेटरी पॉलिसी, इसको कौन लेकर आता है, तो इसको कौन बनाता है, आर बी आई बनाता है इसको। और उसके कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट देख लेते हैं जिनका एग्जाम बाद में होगा, उनके लिए ये हेल्पफुल होने वाला है। क्या क्या फैक्ट है, जो इसकी जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी जो होती है इसको हमेशा इसके चेयरपर्सन कौन होते हैं, इसके चेयरपर्सन होते हैं हमारे जो आर बी आई के गवर्नर होते हैं, वो इसके चेयरपर्सन होते हैं। ये आप लोग मैंने बता दिया। उसके बाद आप लोग याद रखना कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी में कितने मेंबर होते हैं, तो टोटल छः मेंबर होते हैं, तीन मेंबर आर बी आई से होते हैं और तीन मेंबर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से बने हैं। एक क्वेश्चन आप लोगों को कमेंट करके बताना है, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी एक्ट ये किस ईयर में आया था, ये ईयर बताना आप लोगों को, हो सकता है कि आप लोगों के लिए नेक्स्ट क्वेश्चन यही होगा। उसके बाद है इसका जो एम क्या होता है, उसकी इंडिया में जो कंट्रोल करना इन्फ्लेशन को, कि महंगाई है वो ज़्यादा नहीं बढ़नी चाहिए, तो चार प्लस माइनस दो रहनी चाहिए जो इन्फ्लेशन है। वही काम किसका होता है, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का होता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू पूछा गया था, richest person in the world, दुनिया में सबसे अमीर आदमी कौन है, तो ये ये आप लोगों के बर्नार्ड आर्नोल्ट। और ये किस कंट्री से आप लोग मैं बता देता हूँ, फ्रांस कंट्री के हैं। और ये एक कंपनी चलाते हैं लुई विटों, कौन सी चलाते हैं, लुई विटों। तो इसके मालिक है, ओनर है लुई विटों। और जो लुई विटों की जो ब्रांड एम्बेसडर है ये इंडियन की एक्ट्रेस है दीपिका पादुकोण। ये भी आप लोग एक्स्ट्रा फैक्ट याद रख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री देख लेते हैं, जो नाइट्रिक ऑक्साइड है इसको क्या बोलते हैं, लाफिंग गैस बोलते हैं। इसमें कुछ खास बताने की चीज़ नहीं है। उसके बाद आता है regur soil also known as, regur soil का दूसरा नाम पूछा था तो ब्लैक सॉइल बोल सकते हैं या ब्लैक कॉटन सॉइल बोल सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट था जो अलाई दरवाजा किसने बताया था? अलाउद्दीन खिलजी ने। मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता दिया, एक्सप्लेन भी कर दिया है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पूछा था कि बैटल ऑफ चौसा किस किस के बीच लड़ी गई थी? तो पंद्रह सौ उनतालीस में लड़ी गई थी बैटल ऑफ चौसा, जिसमें शेर खान ने हुमायूं को हराया था। इससे पहले एक बैटल और लड़ी गई थी, बैटल ऑफ कन्नौज या बैटल ऑफ बिलग्राम। वो कब लड़ी गई थी? वो पंद्रह सौ उनतालीस में लड़ी गई थी। उसमें किसको हराया था? उसमें भी हुमायूं को हराया था। किसने? शेर खान ने ही हुमायूं को हराया था। दोनों बैटल याद रखनी है, वो बैटल जरूर पूछी जाएगी, बैटल ऑफ बिलग्राम या बैटल ऑफ कन्नौज पंद्रह सौ उनतालीस वाली। उसके बाद था ह्यूमन ईयर की जो साउंड है वो कौन सी कितनी फ्रीक्वेंसी तक हमारा जो कान है वो सुन सकता है? तो आप लोग याद रखना बीस हर्ट्ज से लेकर के बीस हज़ार हर्ट्ज के बीच सुन सकता है, इससे कम के भी नहीं सुन सकता और इसके बाद के भी नहीं सुन सकता है। अगर क्वेश्चन में, इस वाले क्वेश्चन में मुझे थोड़ी सी एरर लग रही है, अगर आप लोगों को एग्जैक्ट पता है कि सर फ्रीक्वेंसी वाला था कि डेसिबल वाला था, नॉइज वाला था, तो आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं कि क्वेश्चन नंबर सात में ये एरर है और ये इस तरीके से इसका ऑप्शन दे रखा था, ये पूछा गया था। उसके बाद क्वेश्चन नंबर आठ देख लेते हैं। प्रो कबड्डी विनर दो हज़ार बाईस कौन सा? तो जयपुर पिंक पैंथर ने जीता है। क्वेश्चन नंबर नाइन आप लोगों का, यूनाइटेड नेशन बायोडाइवर्सिटी कॉन्फ्रेंस कहाँ पर हेल्ड हुई है? तो ये आप लोगों की मॉन्ट्रियल में हुई है और मॉन्ट्रियल कहाँ पर? कनाडा में। ये कोप फिफ्टीन थी। उसके बाद देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर टेन आप लोगों का, G S T N. G S T N में एन की फुल फॉर्म क्या आती थी? नेटवर्क थी। जी एस टी कब आया था? तो एक जुलाई दो हज़ार सत्रह को जी एस टी आया था। दुनिया में जी एस टी पहले किस कंट्री में आया था? तो उन्नीस सौ चौवन में, नाइनटीन फिफ्टी फोर में फ्रांस में आया था। भारत में सबसे पहले जी एस टी किस में लागू हुआ था? तो असम में लागू हुआ था। जी एस टी से सारे क्वेश्चन याद रख लेना आप लोग। और पूछे कि जी एस टी में टोटल कितनी स्लैब होती है? तो टोटल पांच स्लैब होती है, जीरो, पाँच, बारह, अट्ठारह, अट्ठाईस स्लैब भी याद रखनी है। और G S T council two seventy nine A में आती है, वो सब याद रखने हैं। अगर आप लोग चाहते हैं कि जी एस टी पर एक वीडियो दे दी जाए, उसके लिए आप लोग कमेंट करके बता दीजिएगा। उसके बाद आप लोगों को बताना था इनमें से कौन सी वाटर बॉर्न डिसीज़ नहीं है, तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ, ये जितनी भी डिसीज़ दे रखी है वाटर बॉर्न डिसीज़ है, इनके अलावा अगर कोई और डिसीज़ होगी तो वही आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। Where is the Kevadia railway station? जो केवड़िया रेलवे स्टेशन है गुजरात में पड़ता है और इसका नया नाम क्या हो चुका है? एकता नगर रेलवे स्टेशन हो चुका है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देख लेते हैं, एयर इंडिया को किसने ओन किया? टाटा सन्स ने ओन किया है। आप लोग जरूर ध्यान रखना कि एयर इंडिया की स्थापना कब की गई थी, तो उन्नीस सौ बत्तीस में की गई थी। ये क्वेश्चन आप लोगों को जरूर देखने को मिलेगा। उसके बाद देख लेते हैं पी एम मुद्रा योजना। मैंने आप लोगों को एक योजना वाली वीडियो करवाई थी बीस मिनट की, उससे बाहर आप लोगों का योजना से क्वेश्चन नहीं आएगा, वो वीडियो देख लीजिए, सारी योजनाएं कवर कर रखी है सिर्फ बीस मिनट में और इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फैक्ट भी बता रखे हैं। तो इसमें जो तीन कैटेगरी होती है, तो पूछा था कि कौन सी कैटेगरी नहीं होती, तो इनके अलावा जो भी कैटेगरी होगी वो इसमें कैटेगरी होती है। और इसमें जो मैक्सिमम लोन होता है आप लोग बता सकते हैं दस लाख का दिया जाता है। नेक्स्ट आता है आप लोगों का जो रेड क्लिप लाइन है किस किस के बीच में, इंडिया एंड पाकिस्तान के बीच में, इंडिया और चाइना के बीच में कौन सी लाइन है, आप लोग कमेंट करके बताना कि ये लाइन है और ये स्टेट में पड़ती है, उस स्टेट का नाम भी आप लोग बताना। उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोगों का नब्बे परसेंट डायमंड इंडिया के किस स्टेट में पाया जाता है, तो इंडिया का जो नब्बे परसेंट डायमंड है मध्य प्रदेश की एक माइन है पन्ना, तो पन्ना माइन में इंडिया का नब्बे परसेंट डायमंड पाया जाता है। सोना जो गोल्ड होता है, गोल्ड सबसे ज़्यादा किस स्टेट में पाया जाता है, ये आप लोग कमेंट कर सकते हैं, ये भी आप लोगों को जरूर पूछा जाएगा जिनका भी अपकमिंग शिफ्ट में एग्जाम होगा।
तीन चार मोशन दे रखी थी, उनमें से आप लोगों को बताना था कौन सी सर्कुलर मोशन नहीं है। जैसे मशीन होती है जो आप लोगों की सिलने वाली, तो उसकी तो सर्कुलर मोशन होती है, ये तो आप लोग इजीली ऑप्शन से कर दिया होगा कि march of Indian army circular motion में मार्च नहीं करती है। उसके बाद आता है कि फर्स्ट सेशन ऑफ I N C, जो इंडियन नेशनल कांग्रेस थी, इसका पहला सेशन कहाँ पर हुआ था। तो मैं इसके सारे फैक्ट आप लोगों के साथ डिस्कस कर देता हूँ। ये बनी थी कब थी, अट्ठारह सौ पिचासी में बनी थी, बम्बई में बनी थी। उसके बाद इसमें सबसे कितने लोगों ने पार्टिसिपेट किया था, ये मैंने लिखना भूल गया, तो अठहत्तर लोग आप लोग याद रखना, अठहत्तर लोगों ने फर्स्ट सेशन में पार्टिसिपेट किया था। उसके बाद नेक्स्ट है, इसको जो फाउंड किया था किसके द्वारा फाउंड किया गया था, तो ऑक्टेवियन ह्यूम के द्वारा इसको फाउंड किया गया था। और इसके जो प्रेसिडेंट थे डब्ल्यू सी बनर्जी थे। और नेक्स्ट इसका जो पहले जो इंग्लिश प्रेसिडेंट थे जॉर्ज यूले थे। गांधी जी ने कब प्रेसिडेंसी की थी, तो उन्नीस सौ चौबीस में की थी। और कहाँ पर, बेलगांव सेशन, बेलगांव कहाँ से, कर्नाटक में। उन्नीस सौ पच्चीस में फर्स्ट इंडियन फीमेल इसकी प्रेसिडेंट बनी थी, उनका नाम क्या था, सरोजनी नायडू था। उन्नीस सौ सत्रह में पहली फीमेल प्रेसिडेंट बनी थी, वो आप लोगों की एनी बेसेंट थी। अगर फीमेल प्रेसिडेंट पूछे तो Annie Besant, Indian female president पूछे तो आप लोगों का सरोजिनी नायडू हो जाएगा। टोटल कितनी फीमेल प्रेसिडेंट बनी है, तो तीन याद रख लेना। और उन्नीस सौ उनतालीस में कौन प्रेसिडेंट थे ये भी याद रख सकते हो, सुभाष चंद्र बोस अड़तीस और उनतालीस में थे। तो ये सारे फैक्ट थे। बाकी उन्नीस सौ सात वाला सेशन भी आप लोग याद रखना ना, जिसको सूरत स्प्लिट बोलते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइनटीन था, टेरेस्ट्रियल हैबिटेट कौन कौन से हैं, तो ये सारे टेरेस्ट्रियल हैबिटेट है, इनमें से जो भी ऑप्शन में नहीं होगा तो वही आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। ये सारे तो टेरेस्ट्रियल के कैटेगरी में आ जाते हैं। उसके बाद था I T C ई ई चौपाल, ये क्या है, तो एक तरह का फार्मर जो हमारे किसान होते हैं, छोटे किसान, उनको इंटरनेट से जोड़ना था, यही क्या थी आप लोगों की ई चौपाल थी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पूछा गया था, roof top solar power project जो होता है ना, इसको कब से कब तक एक्सटेंड कर दिया है, तो इकतीस मार्च दो हज़ार छब्बीस तक इसको एक्सटेंड कर दिया गया है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू था, how many Gokul ग्राम, तो इंडिया में कितने गोकुल ग्राम बनाए जाने, तो टोटल सिक्सटीन है इसका आंसर। और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देख लेते हैं, टोटल महाजनपदा कितने, तो ये भी सोलह महाजनपदा थे। उसके बाद नेक्स्ट आता है twenty four, longest day in which planet, ये भी देखो वीनस से उठकर आया है। उसके बाद नेक्स्ट आप लोग आता है question number twenty five and last आता है, जो चंपारण सत्याग्रह है वो किस ईयर में हुआ था, ये उन्नीस सौ सत्रह में हुआ था। तो यहाँ मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस कर दिए हैं शिफ्ट वाले, आप लोग देख लेना। अब हम लोग चलते हैं शिफ्ट वन पे। ये आप लोगों की शिफ्ट वन है, शिफ्ट फोर के कंप्लीट हो चुके हैं और शिफ्ट तीन के कंप्लीट हो चुके हैं। ये हम लोग शिफ्ट वन के डिस्कस कर लेते हैं। तो शिफ्ट वन के जीके के कौन कौन से क्वेश्चन पूछे गए एक एक करके देखेंगे। पहला क्वेश्चन जो पूछा गया था, इंडस वैली सिविलाइजेशन का जो एक पोर्ट था जहाँ से इंपोर्ट एक्सपोर्ट हुआ करता था, वो पोर्ट कौन सा था, लोथल था। अब आप लोगों को कमेंट करके बताना जो कालीबंगन है ये किस लिए फेमस था, कालीबंगन, और किस स्टेट में पड़ता है कालीबंगन। उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोगों का the planet which has the shortest day in our solar system, तो जुपिटर ऐसा प्लेनेट होता है जिस पर जो डे होता है सबसे शॉर्टेस्ट होता है। Which planet orbit our solar system in fastest, ये या तो ये पूछा होगा या इससे पहले वाला पूछा होगा, तो अगर ये वाला पूछा होगा तो इसका आंसर आप लोगों का एट्टी एट डेज हो जाएगा, मरकरी हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट था जो इकोनॉमिक सर्वे, इसको कौन प्रेजेंट करता है, तो इसको प्रेजेंट करते हैं हमारे चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर। करंट में चीफ चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर कौन है, तो अनंत नागेश्वरम है। और जो आप लोगों का इकोनॉमिक सर्वे है तो ये बजट से एक दिन पहले पब्लिश किया जाता है, कब से, बजट से एक दिन पहले, ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव आता है आप लोगों का, सार्क कब बना था? तो सार्क बना था आप लोगों का नाइनटीन एटी फाइव में बना था। सार्क में कितनी कंट्री है? आठ कंट्री है। सार्क का हेडक्वार्टर हेडक्वार्टर कहाँ से है? तो नेपाल के काठमांडू में पड़ता है सार्क का हेडक्वार्टर। तो हेडक्वार्टर भी आप लोग याद रख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोगों का एक ग्रुप आता है आप लोगों का आसियान। तो आसियान के बारे में पूछ सकता है कि आसियान का हेडक्वार्टर कहाँ से है? तो उसका इंडोनेशिया के जकार्ता में। पूछ सकता है कि आसियान कब बना था? तो नाइनटीन सिक्सटी सेवन। कब बना था? नाइनटीन सिक्सटी सेवन में आसियान की स्थापना की गई थी। What is the premium of the P M Suraksha Bima Yojana का प्रीमियम कितना कर दिया गया? पहले बारह रुपये था, अब इसको बीस बढ़ाकर कर दिया है। एक प्रीमियम और आप लोगों को याद रखना है तीन सौ बत्तीस था, उसको बढ़ा करके कितना कर दिया है? चार सौ छत्तीस कर दिया है। किस योजना का है वो आप लोग कमेंट करके बताएं कि सर वो इस योजना में किया गया है। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ देख लेते हैं। The first oil refinery in India कहाँ पर सेटअप की गई थी? तो उसका एक तो नाम याद रखना, डिगबोई में सेटअप की गई थी। किस, या तो आप लोगों का ऑप्शन में उन अट्ठारह सौ सड़सठ होगा या फिर उन्नीस सौ एक होगा। तो दोनों जो भी दोनों ऑप्शन में से आप लोगों के ऑप्शन में होगा वही आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर एट देख लेते हैं। In C N G C four आप लोग जानते हैं कंप्रेस्ड होता है। क्वेश्चन नंबर सात था आप लोगों का ninth, seventh edition of the India water summit कहाँ पर हुई? तो नई दिल्ली में हुई। और ये आप लोगों का अट्ठारह दिसंबर का क्वेश्चन मीन्स आप लोगों को दिसंबर करंट दिसंबर का करंट अफेयर अच्छे से करके जाना है कि दिसंबर बहुत ज़्यादा क्वेश्चन जो दिसंबर से देखने को मिल रहे हैं। आइजोल किसकी कैपिटल है? मिजोरम। मिजोरम के बारे में मैंने फैक्ट बताया कि यहाँ सबसे ज़्यादा परसेंटेज में फॉरेस्ट पाए जाते हैं। How many sector in the make in India में कितने सेक्टर ऐड किए गए? तो ट्वेंटी सेवन सेक्टर हो चुके हैं टोटल। उसके बाद नेक्स्ट आप लोगों का जो मेगस्थनीज था ये किसके कोर्ट के टाइम पर विजिट किया गया? तो जब ये मेगस्थनीज आया तो उस समय चंद्रगुप्त का रूल चल रहा था। और ये भी आप लोगों को याद रखना है ये किसका एम्बेसडर था? ये सेल्यूकस निकेटर का एम्बेसडर था जो सेल्यूकस निकेटर की ओर से भेजा गया था चंद्रगुप्त मौर्य के कोर्ट में। कौन? मेगस्थनीज। मेगस्थनीज की बुक का नाम आप लोग कमेंट करके बताएंगे कि इनकी कौन सी फेमस बुक है। उसके बाद आता है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स को किसने टॉप किया? तो जापान ने किया और भारत की रैंकिंग इसमें एट्टी सेवन्थ है। दूसरा आता है कान्हा टाइगर रिजर्व किस स्टेट में पड़ता है? मध्य प्रदेश में पड़ता है। वो टाइगर स्टेट भी किसको बोला जाता है? मध्य प्रदेश को ही बोला जाता है। सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट कहाँ से है? मध्य प्रदेश में। ये कान्हा, माधव, पन्ना, पेंच ये सारे कहाँ पर पड़ते हैं? मध्य प्रदेश में पड़ते हैं। और डायमंड कहाँ पर सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होता है? मध्य प्रदेश में होता है। और मसाले, ये भी बहुत बार डाउट ही रहता है आप लोगों को कि मसाले जो ओवरऑल मसाले की बात करें, जितने भी मसाले होते हैं सबको मिलाकर मसाले बोलते हैं, तो उनमें नंबर वन प्रोडक्शन आप लोगों का मध्य प्रदेश हो जाएगा। अगर इलायची की बात करें तो केरल हो जाएगा, क्योंकि हमारे दिमाग में एंशिएंट से यही पढ़ा है कि जो मसाले केरल में हुआ करते, तो सिर्फ कार्डमियम इलायची केरल में होती है। ओवरऑल जितने भी मसाले उन सबको मिला करके नंबर वन स्टेट आप लोगों का मध्य प्रदेश हो जाएगा। ये आप लोग चेक भी कर सकते हैं, एकदम अपडेटेड डेटा है। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं, what is the minister of science and technology minister कौन है इस समय? तो हर्षवर्धन सिंह है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देख लेते हैं। Who integrated, जो पाँच सौ बासठ या पाँच सौ तिरसठ रियासतें थी तो इनको किसने इंटीग्रेट किया था? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल ने इंटीग्रेट किया था। इनके साथ एक पर्सन और थे वी पी मेनन। कौन है? V P Menon, most important है, इनका नाम आप लोग जरूर ध्यान रखना। आने वाले शिफ्ट में इनका नाम पूछा जाएगा कि उनके सरदार वल्लभ भाई पटेल जी के साथ और किन्होंने सहयोग किया था भारत की जो रियासतें थी उनको इंटीग्रेट करने में, तो वी पी मेनन याद रख लेना, वी पी मेनन मोस्ट इंपोर्टेंट है। वी पी मेनन की एक बुक भी है, वो आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं कि उन्होंने कौन सी बुक लिखी थी।
उसके बाद नेक्स्ट आप लोगों का लार्जेस्ट पेनिनसुलर रिवर इंडिया कौन सी, गोदावरी है, सब लोग जानते हैं। फिर आप लोगों का जो ब्रॉन्ज होता है ये अलॉय होता है, किस किस का होता है, कॉपर एंड टिन का अलॉय होता है ब्रॉन्ज। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन था, फोटोसिंथेसिस जो रिएक्शन होती है उसमें कौन सा एलिमेंट नहीं होता है, तो मैंने आप लोग को बता दिया क्या क्या एलिमेंट होते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड होता है, सनलाइट होती है, वाटर होता है। नेक्स्ट ये ये इसके प्राइमरी एलिमेंट होते हैं और एक सनलाइट भी होती है। इनके अलावा अगर आप लोगों में से कोई भी ऑप्शन होगा तो वही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी था, pension fund regulatory development authority जो है ना किसको रेगुलेट करती है, तो इंडिया में जो पेंशन सेक्टर है उसको रेगुलेट करती है। ये भी बताना है, इंश्योरेंस सेक्टर ये भी बताना आप लोगों को। इसमें ये क्वेश्चन यही था कि एन पी एस से क्वेश्चन था, दो बता सकते हैं। और इसका हेडक्वार्टर भी आप लोग बताओगे कि कहाँ से है, जो पी पी आर डी है इसका हेडक्वार्टर बताओगे, और इसके करंट में हेड कौन है ये भी आप लोग कमेंट करके बता दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देख लेते हैं, जो आर्टिफिशियल मैग्नेट है इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन था, ये क्वेश्चन मुझे नहीं मिला, ये आप लोग बता देना कि सर ये आर्टिफिशियल मैग्नेट से रिलेटेड इस टाइप का क्वेश्चन पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर बाईस देख लेते हैं, which element not use in the photo, ये तो मैंने आप लोगों को बता दिया है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देख लेते हैं, स्मॉलेस्ट प्लेनेट इन, सबसे छोटा प्लेनेट कौन सा हमारा, मरकरी है। सबसे बड़ा पूछे तो कौन सा हो जाएगा, जुपिटर हो जाएगा। और जुपिटर पर सबसे कम टाइम का डे भी होता है, ये भी आप लोग याद रख लेना। उसके बाद आता है कि एक आता एक, एक क्वेश्चन भी आप लोग बताना कि ये क्वेश्चन था कि नहीं था, जो प्लेनेट है वो अपना फूड किससे नहीं बनाते हैं, तो ये आप लोग मुझे बता देना कि सर ये क्वेश्चन था या नहीं था, कंफर्म कर देना। ये ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन था। उसके बाद हम लोग लास्ट देख लेते हैं ट्वेंटी फाइव था, जो फीफा का थर्ड रनर अप पूछा था, तो फीफा का थर्ड रनर अप कौन था, ये आप लोगों का क्रोएशिया था। तो आप लोगों को याद रखना, पहले नंबर पे कौन था, अर्जेंटीना था, दूसरे नंबर पे कौन था, फ्रांस था, और तीसरे नंबर पर कौन था, क्रोएशिया था। तो फीफा से आप लोग ऑलरेडी चार से पाँच क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, जिनका एग्जाम बाद में होगा उनके लिए फीफा मोस्ट इंपोर्टेंट हो चुका है। कुछ टॉपिक ऐसे हैं जो रिपीट होने ही होने हैं, तो आप लोग मुझे कमेंट करके बता देना कि सर उन टॉपिक की लिस्ट बता दीजिए हमें जो एक तारीख और सात तारीख के बेस पर जो है रिपीट होंगे, जो इनका भी अपकमिंग एग्जाम होने वाले हैं। तो चलिए देख लेते हैं। उसके बाद आती है आप लोगों की लास्ट शिफ्ट देख लेते हैं। ये शिफ्ट नंबर टू है, ये आप लोगों की लास्ट शिफ्ट है। तीन शिफ्ट मैंने ऑलरेडी करवा दी है, तो लास्ट शिफ्ट आप लोगों की शिफ्ट नंबर टू है। तो इसमें देख लेते हैं जीके के ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन जो जो पूछे गए हैं। याद रखना, सबसे पहले पूछा गया था जो एरिया ऑफ इंडिया, जो भारत का जो एरिया है, जो अर्थ का जो एरिया है उसका कितना परसेंटेज है, तो ये टू पॉइंट फोर परसेंटेज है। अब आप लोगों को कमेंट करके बताना कि इंडिया की जो पॉपुलेशन है पूरे वर्ल्ड की पॉपुलेशन की कितनी परसेंट है, ये आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं, ईजी है। उसके बाद देख लेते हैं इंडिया साइंस कांग्रेस जो दो हज़ार तेईस में, तो ये कहाँ पर हुई है, एक सौ छवें नंबर की है, वन जीरो सिक्स नंबर की, और कहाँ पर हुई है, नागपुर में हुई है। उसके बाद नेक्स्ट आप लोगों का essential nutrient to our body, क्या क्या इसेंशियल न्यूट्रिएंट होते हैं हमारी बॉडी के लिए, मिनरल होते हैं, कार्बोहाइड्रेट होते हैं एंड फैट होती है। उसके बाद था नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड था, लास्ट मुगल एम्पायर कौन था, तो ये आप लोगों का बहादुर शाह जफर द्वितीय था। इसकी ट्रिक मैंने आप लोगों को बता दी थी, क्या ट्रिक थी एक बार फिर से बता देता हूँ आप लोगों को। एक वर्ड याद रखना है, B H A J S A B. तो ये ट्रिक है इसकी, इसको बोलते हैं भज सब। बी से बाबर हो जाएगा, एच से हुमायूं हो जाएगा, ए से अकबर हो जाएगा, जे से जहांगीर हो जाएगा, उसके बाद आप लोगों का एस से शाहजहाँ हो जाएगा और ए से औरंगजेब हो जाएगा और लास्ट हो जाएगा बहादुर शाह जफर द्वितीय। किसी का भी ऑर्डर आए, किसी से पहला पूछे, दूसरा पूछे, तीसरा पूछे, आप लोग बता दोगे ये ऑर्डर, बस ये वर्ड आप लोग याद रख लेना, भज सब। तो ये आप लोगों का जितने भी मुगल एम्पायर है उनको याद करने की ट्रिक है। उसके बाद आता है another name of the honey. Honey का दूसरा नाम क्या होता है? नेक्टर बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था तो लार्जेस्ट कोल रिजर्व किस में पाए जाते हैं? तो झारखंड में सबसे ज़्यादा कोल के रिजर्व पाए जाते हैं। नेक्स्ट था साल्ट सत्याग्रह किस ईयर में हुआ था? तो ये आप लोगों का दांडी मार्च था, तो ये किस ईयर में हुआ था? उन्नीस सौ तीस में हुआ था। बाकी सारे मूवमेंट गांधी जी के एक बार फिर से रिवाइज करवा देता हूँ मैं आप लोगों को। गांधी इरविन पैक्ट पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को हुआ था। चंपारण मूवमेंट उन्नीस सौ सत्रह में हुआ था। खेड़ा मूवमेंट आप लोगों का उन्नीस सौ अट्ठारह में हुआ था। नेक्स्ट आप लोगों का था खिलाफत मूवमेंट, ये उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था। अहमदाबाद मेल स्ट्राइक ये भी उन्नीस सौ अट्ठारह में हुई थी। और नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट आप लोगों का एक अगस्त उन्नीस सौ बीस को हुआ था। और लास्ट क्विट इंडिया मूवमेंट जिसमें die and do and die का स्लोगन दिया गया था, ये आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को मुंबई के ग्वालियर टैंक से स्टार्ट किया गया था। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सात देख लेते हैं, आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? तो स्वामी दयानंद सरस्वती ने की थी। किस ईयर में की थी? अठारह सौ पचहत्तर में की थी, अठारह सौ पचहत्तर में की थी। किस जगह पे की थी? तो मुंबई में की थी, बॉम्बे में बोला करते थे उस टाइम, बाद में नाम चेंज करके नाइनटीन नाइन्टी फाइव में वो मुंबई किया गया था। तो याद रख लेना किसने, स्वामी दयानंद सरस्वती ने की थी। उसके बाद क्वेश्चन नंबर एट आता है, which group makes other country to join the climate action plan. कौन सी ग्रुप ने ये ग्रुप बनाया कि वो क्या कर ले, एक ग्रुप है क्लाइमेट एक्शन प्लान, इसको ज्वाइन कर ले। तो ये किसने बनाया? जी सेवन में। तो जी सेवन में टोटल सात कंट्री है। जी सेवन कब बना था? तो ये उन्नीस सौ पचहत्तर में बना था। कब बना था? नाइनटीन सेवेंटी फाइव में बना था। पहले ये जी एट हुआ करता था, लेकिन रसिया ने जब से क्रीमिया को एनेक्स कर लिया था तब से इसमें रसिया को बाहर निकाल दिया था, तब से जी सेवन कहलाता है। बाकी आप लोग बता सकते हैं कि जी सेवन में कौन कौन सी कंट्री है। फ्रांस है, जर्मनी है, और आप लोगों का इधर एशिया से आप लोगों का जापान पड़ता है, यू एस से पड़ता है। तो ये चार पांच कंट्री मैंने आप लोगों को बता दी, कनाडा भी पड़ता है इसमें। उसके बाद नेक्स्ट एक दो कंट्री जो नहीं है वो आप लोग बता सकते हैं। नेक्स्ट आता है आप लोगों का एक खीर गंगा नेशनल पार्क जो है ना, काजीरंगा, कौन सा? काजीरंगा। तो काजीरंगा नेशनल पार्क कहाँ से? तो ये आप लोगों का असम में है काजीरंगा। उसके बाद असम में टोटल कितने नेशनल पार्क है? तो सात नेशनल पार्क है। सारे मैं आप लोगों को रिवाइज करवा देता हूँ। काजीरंगा, मानस नमेरी, डिब्रू साइकोवा, नामेरी, ओरांग नेशनल पार्क। ओरांग जरूर ध्यान रख लेना आप लोग, ओरांग नेशनल पार्क जरूर पूछा जाएगा क्योंकि इसको इंटरनेशनल रेंजर अवार्ड दो हज़ार बाईस दिया गया है। उसके बाद आता है आप लोगों का देहांग पटकाई भी कहाँ पर? असम में। और लास्ट आता है आप लोगों का रायमोना नेशनल पार्क। तो टोटल नेशनल पार्क असम के मैंने आप लोगों को रिवाइज करवा दिए है। उसके बाद देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन था, W T O World Trade Organization का हेडक्वार्टर पूछा था, तो जनेवा में है। एक पॉइंट और याद रख लेना, डब्ल्यू टी ओ तो आप लोगों का कब बना था? तो नाइनटीन नाइंटी फाइव में बना था। कब बना था? नाइनटीन नाइंटी फाइव में बना था। लेकिन उससे पहले एक और एक बॉडी हुआ करती थी जी ए डबल टी, इसकी फुल फॉर्म मैं बता देता हूँ, General Agreement on Trade and Tariff. ये कब बना था? नाइनटीन फोर्टी एट में बना था। इसी को रिप्लेस कर करके बाद में एक जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को आप लोगों का डब्ल्यू टी ए बनाया गया था, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया था। तो दोनों फैक्ट याद रख लेना, कौन सा पहले था कौन सा अब है। कि एक जनवरी को लास्ट मेंबर कौन था इसका, अफगानिस्तान, ये भी याद रख लेना। डब्ल्यू टी ओ का जो लास्ट मेंबर ऐड किया गया था वो अफगानिस्तान था। अब हम लोग देख लेते हैं जो जनेवा स्विट्जरलैंड में पड़ता है, इसमें किस किस के हेडक्वार्टर है। एक तो आप लोग का वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर है, उसके बाद आता है आप लोग का international labour organisation, world trade तो बता दिया, फिर आप लोग का वर्ल्ड मेटेरोलॉजिकल जो मेटेरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन, नेक्स्ट आता है आप लोगों का WIPO world intellectual property organisation, जो आप लोगों की I P report निकालता है जो। उसके बाद आता है आप लोगों का नेक्स्ट आता है I S O international organisation for standardisation, दुनिया में स्टैंडर्ड जो सेट करता है उसका हेडक्वार्टर भी जिनेवा में है। और United Nation High Commission for Refugee, इसका भी हेडक्वार्टर कहाँ मिलेगा आप लोगों को, जिनेवा में मिलेगा। उसके बाद एक दो और रहती है आप लोग की यूनाइटेड नेशन ड्रग कंट्रोल वाली, इसकी फुल फॉर्म शायद मुझे याद नहीं आ रही अभी। उसके बाद I T O याद रख लेना, इंटरनेशनल टेली कम्युनिकेशन यूनियन, इसका भी हेडक्वार्टर जिनेवा में मिलेगा। और UNCTAD United Nation Conference Trade and Development, इसका भी जिनेवा में मिला था बने। और ये कब बना था, नाइनटीन सिक्सटी फोर में बना था। इसकी हेड पहली बार कोई फीमेल बनी है, उनका नाम आप लोग मुझे कमेंट करके बताना, ये क्वेश्चन आप लोगों को ज़रूर मिलेगा, अंकटाड की पहली फीमेल प्रेसिडेंट कौन बनी है। उसके बाद देख लेते हैं International Committee on Red Cross, इसका भी हेडक्वार्टर जिनेवा मिलेगा। क्वेश्चन नंबर टेंथ देख लेते हैं, ओणम जो फेस्टिवल है किस स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है, तो केरला में सेलिब्रेट किया जाता है। केरला के जितने भी फेस्टिवल है एक ही वीडियो में सारे करवा देता हूँ, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, कोई भी फेस्टिवल आएगा इससे बाहर नहीं होगा। क्या क्या है, एक तो आप लोग याद रखना विशु, विशु को बोलते हैं केरला का न्यू ईयर बोलते हैं। उसके बाद आता है आप लोगों का मलयाली ईयर, जो तो मैंने बता दिया। एक फेस्टिवल होता है थय्यम, जो थय्यम फेस्टिवल है ये भी केरला का है। अट्टुकल पोंगल ये भी केरला का है। मकर विलक्कू ये भी केरला का है। नेक्स्ट आता है आप लोगों का थिरुवथिना, जो थिरुवथिरा है ये भी किसका है, केरला का है। और नेक्स्ट आता है आप लोगों का पद्मनाभम, ये भी केरला का है। और लास्ट आता है आप लोगों का अम्बाला पूजा, जो अम्बाला पूजा है अराटू, ये भी केरला के है। तो सारे फेस्टिवल मैंने आप लोगों को केरला के रिवाइज करवा दिए हैं। वास्को डिगामा किस कंट्री से बिलोंग करते थे, तो आप लोग जानते हैं पुर्तगाल से बिलोंग करते थे। कब आए थे ये, ये आए थे चौदह सौ अट्ठानवे में, वन फोर नाइन एट में वास्को डिगामा कहाँ पर आए थे, तो कोल ये कोलकाता में, ये केरल में आए थे, या सॉरी कहाँ पर आए थे, केरल में आए थे, आप लोग याद रख लेना। उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोगों का चाणक्य ने कौन सी बुक लिखी, तो अर्थशास्त्र बुक लिखी गई चाणक्य के द्वारा। कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स जो है मैंने आप लोगों को इसी वीडियो में यहीं पर प्रोवाइड करवा दे रहा हूं। अगर आप लोगों में से हिस्ट्री की ये बुक पढ़ लेते हो तो इनसे बाहर कोई भी बुक नहीं आती है। हिस्ट्री की मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक है, यही बार बार रिपीट होंगी, जिनका भी एग्जाम बाद में होगा, चौदह को होगा। कौन कौन सी इंपॉर्टेंट भी बता देता हूँ। एक तो मुद्रा राक्षस है, ये किसने लिखी, ये विशाख दत्त ने लिखी है। उसके बाद याद रखना राजतरंगणी, ये किसने लिखी है, ये कल्हण ने लिखी है। और ये किसमें, कश्मीर की हिस्ट्री है। तो राजतरंगणी में किसकी हिस्ट्री है, कश्मीर की हिस्ट्री है, ये आप लोग याद रख लेना। उसके बाद आता है आप लोगों का कथा सरित सागर, ये किसने लिखी है, सोमदेव ने लिखी है। नेक्स्ट आती है आप लोगों की कामासूत्रा, ये किसने लिखी, वात्स्यायन ने लिखी कामासूत्रा। उसके बाद नेक्स्ट आती है आप लोगों की ये आप लोग मुझे बता देना कौन सी। नेक्स्ट देख लेते हैं, कोई एक आती है बुद्ध चरित्र, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बुद्ध चरित्र किसकी? अश्वघोष की है। नेक्स्ट आती है आप लोगों की नाट्यशास्त्र, तो नाट्यशास्त्र आप लोगों की किसकी? ये भरत मुनि की है। उसके बाद आप लोग याद रख लेना जो कालिदास की इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सारी बुक पूछी जा चुकी है, आगे भी पूछी जाएंगी। एक तो आप लोगों की बनती है अभिज्ञान शाकुंतलम बनती है, फिर आती है आप लोगों की विक्रमवर्षी, विक्रमवर्षी भी इसी की है, और रघुवंशम, रघुवंशम कालिदास अभिज्ञान शाकुंतलम की मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कालिदास की है, ये आप लोग याद रख लेना। कालिदास सम्मेलन भी होता है, आप लोग बता सकते हैं कहाँ पर होता है कालिदास सम्मेलन। उसके बाद याद रखना अमर कोसा की कौन सी बुक है, अमर अमर सिन्हा, कौन सी है? अमर समा, ये आप लोग बता देना, मुझे प्रोनाउंसिएशन में थोड़ी सी दिक्कत आ रही है। उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट आता है आप लोगों का, ये आप लोग इंपॉर्टेंट नहीं है, छोड़ सकते हैं, याद रख लेना आर्यभट्ट की, आर्यभट्ट की दोनों बुक इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कौन कौन सी? सूर्य सिद्धांत एंड आर्यभट्टा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आर्यभट्ट की बुक पूछी जाएंगी, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। पंचतंत्र किसके द्वारा लिखी गई? तो विष्णु शर्मा ने लिखी थी पंचतंत्र। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं जो अष्टाध्यायी किसके द्वारा लिखी गई थी? पाणिनि के द्वारा। और इसमें क्या आपकी जो संस्कृत लैंग्वेज है उसकी वोकेबलरी है, एक तरीके से वोकेबलरी क्या व्याकरण बोलते हैं जिसको, ग्रामर बोलते हैं। नेक्स्ट आता है आप लोगों का महाभाष्य किसकी, ये भी पतंजलि की मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आप लोग याद रख लेना। नेक्स्ट आता है आप लोग की हर्ष की, जो हर्ष की कौन सी है ये आप लोग बता देना मुझे। बाकी जो सुधर का ये सब तो इतने, जयदेव की याद रख लेना, गीत गोविंद जरूर पूछी जाएगी आप लोगों से, जयदेव, तो जयदेव की कौन सी बुक है? गीत गोविंद मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और जो लास्ट है ये भी आप लोग याद रख सकते हैं, नवरत्ना किसकी? वीरसेन की। कौन सी नवरत्ना किसकी है? वीरसेन की। तो सारी इंपॉर्टेंट बुक मैंने आप लोगों को बता दी है, कुछ और रहती है बता देता हूँ। ये इंडिका जरूर, ये तो पूछी जा चुकी है ऑलरेडी, बाद में पूछी जा सकती है। मेगस्थनीज की थी। अर्थशास्त्र किसकी थी? कौटिल्य की थी। नेक्स्ट आती है आप लोगों की चक्र संहिता, ये किसकी? चक्र की है। नेक्स्ट आता है आप लोगों की लीलावती, मोस्ट इंपोर्टेंट है, लीलावती किसकी? भास्करादित्य की है। बाकी जो हर्षवर्धन की चारों बुक का नाम याद रखना, हरिश्चंद्र, कादम्बरी, नागानंद और रवि, जो कौन सी आप लोगों की रत्नावली, तो सारी मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद ये भी याद रख सकते हो। तो ये जितने भी इंपॉर्टेंट बुक है ये करवा दी मैंने, बस आप लोग ये बुक पढ़ लेना एक बार और ये वीडियो देख लेना, आप लोगों की सारी बुक इसी से आ जाएंगी, इससे बाहर आप लोगों की बुक नहीं आएगी। नेक्स्ट आता है which is not as a synthetic fibre, कौन सा ऐसा सिंथेटिक फाइबर नहीं होता? तो सिल्क होता है, एक होता है आप लोग का नाइलॉन जो जो कैसा है सिंथेटिक फाइबर होता है, जो सिल्क होता है ये नेचुरल फाइबर होता है। उसके बाद आता है इंडियन हैंडक्राफ्ट पोर्टल किसने मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया? तो मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल ने लॉन्च किया है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आता है जी एस टी कब इंट्रोड्यूस किया गया था? तो एक जुलाई दो हज़ार सत्रह को इंट्रोड्यूस किया गया था। मैंने आप लोगों को जी एस टी के बारे में सारे फैक्ट बता दिए हैं। उसके बाद देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आता है आप लोगों का I S G A, ये क्वेश्चन आप लोग बताना कनेक्ट करके कि क्या क्वेश्चन था जो मुझे मिला है, मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो जो I S G A की फुल फॉर्म होती है इंटरनेशनल स्प्राउट ग्रो एसोसिएशन होता है, और ये कब बना था? नाइनटीन एटी नाइन में बना था और इसका हेडक्वार्टर यू एस ए में। उसके बाद देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन आता है आप लोगों का, बी सी सी आई के प्रेसिडेंट पूछे हुए थे कि बी सी सी आई के प्रेसिडेंट कौन है। पहले पूछा गया था कि करंट में कौन है, तो करंट में जो बी सी सी आई के प्रेसिडेंट है ये आप लोगों के रोजर बिन्नी हो जाएगा। इस शिफ्ट में पूछा गया था कि रोजर बिन्नी से पहले कौन थे, इन्होंने किसको रिप्लेस किया, तो सौरभ गांगुली को हो जाएगा। पहले कौन थे तो आप लोग याद रखना, पहले जरूर पूछा जाएगा ग्रांट गोवन। तो पहले बी सी सी आई के प्रेसिडेंट कौन थे? ग्रांट गोवन है। अपकमिंग शिफ्ट में मैं आप लोगों को श्योरिटी से कह सकता हूँ ये क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा। उसके बाद बी सी सी आई कब बना था? नाइनटीन ट्वेंटी एट में बना था और बी सी सी आई का हेडक्वार्टर आप लोगों को मुंबई में मिलेगा।
उसके बाद देख लेते हैं नोट इशू का जो राइट है किसके पास है, या रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास है। नेक्स्ट देख लेते ट्वेंटी वन था आप लोगों का चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर पूछा जा चुका है, फिर पूछा गया है कौन है, अनंत नागेश्वरम है। और ये क्या करते हैं, हमारा चीफ इकोनॉमिक जो सर्वे होता है ना, इकोनॉमिक सर्वे, तो इकोनॉमिक सर्वे को कौन पब्लिश करते हैं, चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर पब्लिश करते हैं। एक सौ आठवीं कांग्रेस मैंने आप लोगों को बता दी नागपुर में, ये रिपीट हो चुका है question. Question number twenty three पूछा गया था धोलावीरा साइट है कहाँ पर पड़ती है, गुजरात में पड़ती है। टोटल यूनेस्को में कितनी साइट है इंडिया की, चालीस साइट है। कितनी साइट है, चालीस साइट है, याद रख लेना। आप लोग पूछ सकते हैं कि टोटल कितनी साइट है। ट्वेंटी फोर पूछा गया था इंपीरियल बैंक को पहले किस नाम से जाना जाता था, तो पहले नाम हुआ करता था इंपीरियल बैंक हुआ करता था, उसका नाम चेंज करके उन्नीस सौ पचपन में एक जुलाई उन्नीस सौ पचपन को स्टेट बैंक ऑफ इंडिया कर दिया गया था। उससे पहले इन तीनों बैंकों को मर्ज किया गया था उन्नीस सौ इक्कीस में एस बी आई वाले, तो वो भी आप लोग याद रख सकते हैं। उन्नीस सौ इक्कीस उन्नीस सौ पच्चीस में आप लोगों का S B I S B I bank की स्थापना की गई थी एक जुलाई। S B I foundation day एक जुलाई को ही मनाता है। उसके बाद आता है which animal is the सर्वहारी, कौन सा एनिमल होता है जो सर्वहारी होता है, तो ये डॉग था। तो बाकी जितने भी पच्चीस क्वेश्चन सारे के सारे क्वेश्चन मुझे मिल गए हैं। अगर इनमें से किसी भी क्वेश्चन में आप लोगों को एरर लगती है तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं कि सर ये क्वेश्चन इस तरीके से पूछा गया था और इसका आंसर ये होगा। ये एकदम एग्जैक्ट क्वेश्चन है, मैंने आप लोगों के साथ एक्स्ट्रा फैक्ट भी डिस्कस कर दिए हैं। अगर आप लोग चाहते हैं पहले एक तारीख और सात तारीख के बेस पर आप लोगों को एक इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बता दिए जाए कि ये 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 टॉपिक्स पढ़ लीजिए, तो वो उसके लिए आप लोग कमेंट कर सकते हैं। जल्दी मैं वो वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड करवा दूंगा। और नेक्स्ट टॉपिक जीके के किस टॉपिक पर चाहिए उसके लिए भी आप लोग मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि सर ये टॉपिक पर वीडियो बना दीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, thank you.
Hello friends, welcome to High Study. F C I Food Corporation of India की ओर से एक एग्जाम कंडक्ट करवाया जा रहा है असिस्टेंट ग्रेड थ्री के लिए। आज ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जनवरी को इसकी चारों शिफ्ट कंप्लीट हो चुकी है। इस वीडियो में हम लोग चारों शिफ्टों की एनालिसिस देखेंगे। चार शिफ्ट नहीं होंगी, तीन शिफ्ट होंगी। जो आप लोगों की फोर्थ शिफ्ट है वो मैं आप लोगों के लिए कल ऐड कर दूंगा इसमें। आज हम लोग तीन शिफ्ट देखने वाले हैं। तीन शिफ्टों में सेवेंटी फाइव क्वेश्चन पूछे गए हैं जीके के। सारे क्वेश्चन मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा, विद एक्स्ट्रा फैक्ट भी बताऊंगा, जिससे आप लोगों का जो अपकमिंग शिफ्ट में एग्जाम होगा ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जनवरी को एंड फेज टू में, जिससे आप लोगों को थोड़ा बहुत फायदा यहाँ से जरूर मिलने वाला है। तो चलिए हम लोग वीडियो को देख लेते हैं एक एक करके क्या क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा shift वन में क्या क्या क्वेश्चन पूछे गए जीके के ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन। जो सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया था आप लोगों के लिए कि सिटी ऑफ जॉय किसको बोलते हैं, तो सिटी ऑफ जॉय बोलते हैं कोलकाता को। ये आप लोगों का फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था रामकृष्णा मिशन की स्थापना किसके द्वारा की गई थी, तो ये की गई थी स्वामी विवेकानंदा के द्वारा की गई थी। अगर आप लोगों से पूछा जाए कि किस ईयर में की गई थी तो ईयर भी आप लोग याद रखना अठारह सौ सत्तानवे में की गई थी। अगर आप लोगों से पूछे किस जगह पर की गई थी तो कलकत्ता पर की गई थी। और ये जो रामकृष्ण थे ये कौन थे, स्वामी विवेकानंद जी के गुरु थे। आप लोग इतने फैक्ट याद रख सकते हैं रामकृष्ण मिशन के बारे में, ये इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, आगे भी पूछा जाएगा ये। उसके बाद जो आप लोगों का नरेगा हुआ करता था, जब ये इनिशियली स्टार्ट हुआ था तो नरेगा हुआ करता था, इसमें ये पूछा गया था आप लोगों के लिए कि कितने डेज का कार्य मिलता है, वर्क मिलता है। तो हम लोग इसके सारे फैक्ट देख लेते हैं इंपॉर्टेंट। आप लोगों को पता होना चाहिए इसका जो एक्चुअल नेम होता है उसकी फुल फॉर्म क्या होती है, क्योंकि आप लोगों से फुल फॉर्म भी पूछी जा सकती है। फुल फॉर्म होती है Mahatma Gandhi रूरल एम्प्लॉयमेंट गारंटी एक्ट, ये जो एक्ट है ये पूछा जा सकता है कि किस ईयर में आएगा, तो आप लोग ईयर भी याद रखना दो हज़ार पाँच में आया था। फिर ऑफिशियली ये जो लॉन्च किया गया था कब लॉन्च किया गया था, दो हज़ार छह में ये लॉन्च किया गया था। उसके बाद में इसमें कितने दिन का जो कार्य है वो मिलता है, हंड्रेड डेज का वर्क मिलता है। और इसका जो नाम है वो कब चेंज किया गया था, दो हज़ार नौ में इसका नाम चेंज करके महात्मा गांधी ऐड किया गया था। तो इतने फैक्ट आप लोगों को मनरेगा के बारे में ध्यान रखने हैं। उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट आता है कि भारत में जो पहली ट्रेन है वो कब चली थी, तो आप लोगों को ये बताना है। तो ये जो ट्रेन चली थी आप लोगों की सोलह अप्रैल अट्ठारह सौ तिरपन में चली थी। उस समय जो गवर्नर जनरल हुआ करते थे वो कौन हुआ करते थे, तो आप लोगों को याद रखना है डलहौजी। तो डलहौजी में father of Dalhousie, father of railway किसको बोला जाता है, डलहौजी को बोला जाता है फादर ऑफ रेलवे, ये भी आप लोगों को याद रखना है। फादर ऑफ रेलवे इंजन हो तो आप लोगों को आंसर करना है जॉर्ज स्टीफेंसन। जॉर्ज स्टीफेंसन को बोला जाता है father of railway engine. Father of Indian railway जो ये किसको बोला जाता है, डलहौजी को बोला जाता है। उसके बाद ये जो ट्रेन चली थी कहाँ से कहाँ तक चली थी, तो बॉम्बे से लेकर के थाने के बीच चली थी, क्योंकि उस समय बॉम्बे हुआ करता था। और नाइनटीन नाइंटी फाइव में उन्नीस सौ पचानवे में बॉम्बे का नाम चेंज करके मुंबई किया गया था, ये भी आप लोग ध्यान रख सकते हैं। उसके बाद डिस्टेंस मैंने आप लोगों को बता दी है और ये मैंने सारे बता दिया कि पहले ट्रेन कब चली थी, और इसका नाम भी याद रख सकते हो, इंडियन पेनिनसुलर रेलवे इसका नाम था, वो भी आप लोग याद रख सकते हैं। उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था which of the following get from plant. तो ये पूछा गया था कि प्लांट से कौन सी कौन सी चीज़ें मिलती हैं, तो आप लोगों से देख लेना कि क्या क्या चीज़ें मिलती हैं। मैं आप लोगों को बताता हूँ, जूट भी, फाइबर भी, और भी जो एक दो ऑप्शन में होगा आप लोग खुद ही देख लोगे कि क्या प्लांट से मिलता है और क्या नहीं मिलता है। तो ये क्वेश्चन ये पूछे भी पूछा गया था। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं which summit held in Bhopal. ये पूछा गया था कि भोपाल में अभी लेटेस्ट कौन सी समिट हुई है, तो जो भोपाल में समिट हुई थी तो ये आप लोगों की जी ट्वेंटी की अभी एक मीटिंग हुई है भोपाल में। हो सकता है कि ये क्वेश्चन पूछा गया हो, अगर ये मीटिंग नहीं तो आप लोग कमेंट करके बता देना कि सर ये क्वेश्चन इस तरीके से पूछा गया था, question number six first shift का। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं which Indian company partnership with the Manchester City. तो मैनचेस्टर सिटी के साथ किस इंडियन कंपनी ने टाई अप किया, तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है, क्या नाम है इनका, जियो ने किया है मैनचेस्टर सिटी के साथ टाई अप। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि जो पी एम अंत्योदय योजना है उसका रीनेम क्या हो चुका है, उसका जो नाम बदला गया है तो उसका जो नया नाम बदल कर रखा गया है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना रखा गया है। तो ये भी क्वेश्चन था आप लोगों का। क्वेश्चन नंबर नाइन देख लेते हैं। जो वास्को डिगामा होता है, वास्को डिगामा जो पुर्तगाल का एक ट्रेवलर था, ये मतलब पूछा गया था कि ये किस जगह पर आया था, तो जो उस समय हुआ करता था कोझिकोड, तो ये कोझिकोड पर आया था कहाँ वास्को डिगामा। और ये किस कंट्री से बिलोंग करते थे, तो पुर्तगाल से बिलोंग करते थे। अगर आप लोगों से पूछा जाए कि ये किस ईयर में आया था तो बीस मई चौदह सौ अट्ठानवे को आया था। अगर आप लोगों से पूछा जाए कि इसका जो स्वागत है, इसका welcome किसने किया था, तो आप लोग को नाम याद रखना जमोरिन। तो जमोरिन वहाँ का एक लोकल रूलर था, उसने वास्को डिगामा का जम के स्वागत किया था, जमोरिन, तो आप लोगों को याद रहेगा जमोरिन। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं lowest mortality rate in which state. सबसे कम मोर्टेलिटी रेट जो है वो किस स्टेट का है, केरला का है, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। और केरला के जो सी एम है कौन है, विजय, कौन है, पिनारी विजयन है। कौन है? पिनारी विजयन है केरला के सी एम, ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। उसके बाद टोटल रिब्स इन चेस्ट, अगर पूछा गया कि टोटल रिब्स कितनी होती है तो आप लोगों का आंसर चौबीस होगा। अगर पूछा जाए कि कितने पेयर होते हैं तो अगर पेयर था तो आप लोगों का आंसर बारह पेयर होता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था जो आप लोगों का लिटमस पेपर होता है वो डिस्टिल वाटर में किस तरीके से चेंज होगा उसका कलर, तो आप लोगों को पता ही होगा कि जो डिस्टिल वाटर होता है न्यूट्रल होता है, और जब न्यूट्रल होता है तो इसमें कोई भी चेंज नहीं आएगा कलर में देखने के लिए, तो no change in the colour इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एम आर पी की फुल फॉर्म पूछी गई थी, तो इसकी जो फुल फॉर्म होती है मैक्सिमम रिटेल प्राइस इसकी फुल फॉर्म होती है। ये एक वीडियो मैंने आप लोगों के लिए फुल फॉर्म की बनाई थी, दस मिनट की वो वीडियो होगी, अभी तक एक भी क्वेश्चन आप लोगों का उस वीडियो से बाहर नहीं आया। मैक्सिमम जो फुल फॉर्म है आप लोगों की उसी वीडियो से देखने को मिली है। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं, एक क्वेश्चन पूछा गया था आप लोगों से कि जो बोनलेस एनिमल कौन कौन से होते हैं, तो बोनलेस एनिमल आप लोगों के स्पाइडर हो गया, जेलीफिश हो गया, ऑक्टोपस हो गया और क्रैब्स, ये सारे के सारे बोनलेस होते हैं। आप लोग देख लेना कि आप लोगों के जो क्वेश्चन में कौन सा इसमें से ऑप्शन करेक्ट था। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं कि सेकंड बैटल ऑफ पानीपत, जो आप लोगों की सेकंड बैटल ऑफ पानीपत है ये कब लड़ी गई थी, तो मैं आप लोगों को सारी बैटल बता देता हूँ। पहली बैटल लड़ी गई थी आप लोगों की पंद्रह सौ छब्बीस में बाबर एंड लोधी के बीच, इब्राहिम लोधी के बीच, जो लोधी डायनेस्टी का लास्ट किंग था इब्राहिम लोधी। तो इसमें क्या हुआ था, बाबर जीत गया था, लोधी हार गया था। तो इतने फैक्ट याद रखने हैं। उसके बाद जो सेकंड बैटल ऑफ पानीपत हुई थी आप लोगों की पंद्रह सौ छप्पन में हुई थी। कब हुई थी? पंद्रह सौ छप्पन में हुई थी, अकबर और हेमू के बीच हुई थी। इसमें अकबर जीत गया था। इसमें कौन जीता था? अकबर जीता था। और जो फाइनल एंड लास्ट बैटल हुई थी, थर्ड बैटल ऑफ पानीपत, ये आप लोगों की सत्रह सौ इकसठ में हुई थी। अहमद शाह अब्दाली जिसने किसको डिफीट किया था, मराठा एम्पायर को इसने डिफीट कर दिया। तो तीनों बैटल मैंने आप लोगों की रिवाइज करवा दी है। उसके बाद आप लोगों से पूछा गया था कि रोलट सत्याग्रह जो हुआ था ये किस ईयर में हुआ था, तो ये नाइनटीन नाइनटीन में हुआ था। गांधी जी के ऊपर मैंने एक वीडियो ले रखी है, आप लोग चाहो तो देख सकते हैं। उससे बाहर किसी भी एग्जाम में आप लोगों को गांधी जी से रिलेटेड क्वेश्चन नहीं आएगा। ऑलमोस्ट मैंने पंद्रह से सोलह मिनट में सारे क्वेश्चन गांधी जी से रिलेटेड कवर कर रखे हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था टैक्स इंपोज बाई मराठा, जो मराठा होते थे उनके द्वारा जो टैक्स इंपोज होता था वो कौन सा था, तो वो दो टैक्स थे, कौन कौन से, एक टैक्स आप लोगों का चौथ था, दूसरा टैक्स आप लोगों का सरदेशमुखी था। नेक्स्ट देख लेते हैं जो प्लेटिनम अवार्ड है दो हज़ार बाईस ये किसको दिया गया, तो ये दिया गया आप लोगों का ई नाम को, जो ये अपने मंडी होती है तो इनको दिया गया प्लेटिनम अवार्ड दो हज़ार बाईस। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था जो कालिदास की राइटिंग से पूछा गया था कि कालिदास की कौन कौन सी राइटिंग है, तो इनमें से कोई भी एक राइटिंग आप लोगों को दे रखी है, तो मैं आप लोगों को कालिदास की सारी राइटिंग बता देता हूँ। एक तो आप लोगों को याद रखना मेघदूतम मोस्ट इंपोर्टेंट है, कुमार संभव ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट है, रघुवंशम ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट है, मालविका अग्निमित्रम और विक्रमवंशी है। सारी की सारी जितनी भी रिटर्न है किसके द्वारा लिखी गई, कालिदास के द्वारा लिखी गई है। आप लोगों को ध्यान रखना, मैंने जब आप लोगों की एक वीडियो प्रोवाइड करवाई थी बुक्स वाली, उसमें भी मैंने आप लोगों को ये सारी बुक रिवाइज करवाई थी और ये भी कहा था कि जो कालिदास की रिटर्न है ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, हर एक एग्जाम में जरूर पूछी जाती है। एक क्वेश्चन आता है कि कालिदास सम्मान किस स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा दिया जाता है, या आप लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे कि सर कालिदास सम्मान किस गवर्नमेंट के द्वारा दिया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी था आप लोगों का, पॉपुलेशन सेंसस जो होता है ये आप लोगों का कितने ईयर में कंडक्ट करवाया जाता है। तो आप लोगों से पूछा गया था कि पॉपुलेशन ईयर कितने ईयर में कंडक्ट करवाया, तो हर दस साल बाद आप लोगों का पॉपुलेशन सेंसस कंडक्ट करवाया जाता है। पहली बार जो पॉपुलेशन सेंसस कंडक्ट करवाया गया था तो वो कब करवाया गया था? तो अठारह सौ इक्यासी में कराया गया था। कब? अठारह सौ इक्यासी में। ये भी आप लोग याद रख सकते हैं, रिपन के टाइम पर। किसके? रिपन के टाइम पर। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं, Planet has the maximum moon. तो किस प्लेनेट के सबसे ज़्यादा मून होते हैं? तो ये मैंने आप लोगों को दो तीन वीडियो बनाई थी ज्योग्राफी में, दोनों में ये क्वेश्चन मैंने आप लोगों को कराया था कि सबसे ज़्यादा मून किसके पास होते हैं? सैटर्न के पास होते हैं। तो टोटल मून कितने होते हैं? तो तिरासी मून होते हैं सैटर्न के पास। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, gold ore mine produce state in India. सबसे ज़्यादा गोल्ड किस स्टेट में? तो कर्नाटका की जो माइन है वहीं से आप लोगों का गोल्ड माइन की जो है वो माइनिंग होती है गोल्ड की। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड देख लेते हैं, दीनदयाल पोर्ट जो है इसका नया नाम क्या हो चुका है? मतलब दीनदयाल पोर्ट जो नाम रखा गया था तो किसका नया नाम रखा गया है? तो जो पहले हुआ करता था कांडला बंदरगाह गुजरात का, उसका ही नया नाम चेंज करके क्या रखा गया था? दीनदयाल पोर्ट। तो ये ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन था। उसके बाद ट्वेंटी फोर देख लेते हैं। आप लोगों को चार ऑप्शन दे रखे थे और उनमें सारी की सारी यूनिट दे रखी थी। आप लोगों को ये बताना था कि इनमें से कौन सी यूनिट टाइम की नहीं होती है। जैसे डेकेड दे रखा होगा, सेंचुरी दे रखा होगा, तो वो आप लोग जान लेना, लेकिन अगर उसमें मिलेनियम होगा तो ये यूनिट टाइम की नहीं होती है। तो ये चौबीस क्वेश्चन थे फर्स्ट शिफ्ट के जो मुझे मिल चुके हैं। सिर्फ एक क्वेश्चन मुझे नहीं मिला है। ये जो एक क्वेश्चन है फर्स्ट शिफ्ट का, ये आप लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे कि सर ये क्वेश्चन पूछा गया था, और इन चौबीस में से किसी भी क्वेश्चन में आप लोगों को लगता है कि एरर है, वो भी आप लोग कमेंट बॉक्स में करेक्ट कर देना, जिससे मैं जब आप लोगों को पीडीएफ प्रोवाइड करवाऊंगा एग्जैक्ट क्वेश्चन आप लोगों के पास आ जाएंगे फर्स्ट शिफ्ट के, जो इक्कीस जनवरी की फर्स्ट शिफ्ट थी। तो ये फर्स्ट शिफ्ट कंप्लीट हो चुकी है। उसके बाद हम लोग देख लेते हैं वही जो आप लोगों की स्टार्ट होगी जो इक्कीस जनवरी की, इसमें हम लोग देखेंगे जो आप लोगों की सेकंड शिफ्ट है। तो सेकंड शिफ्ट में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, पच्चीस क्वेश्चन पूछे गए हैं जीके के। अब हम लोग ये देखने वाले हैं, तो एक एक करके देखेंगे। चलिए देख लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों का जो पूछा गया था कि जो लखनऊ पैक्ट हुआ था ये किस ईयर में हुआ था, तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। मुस्लिम लीग एंड कांग्रेस के बीच एक साइन हुआ था, दोनों आपस में कंबाइंड होकर मिल गए थे। तो वो किस ईयर में होता था? उन्नीस सौ सोलह वाला सेशन हुआ था I N C Indian National Congress का। और इस सेशन की प्रेसिडेंसी किसने की थी? तो मजूमदार। आप लोगों को याद रखना कि आर सी मजूमदार ने इस सेशन की प्रेसिडेंसी की थी। अब मैं आप लोगों को I N C के बारे में कुछ फैक्ट बता देता हूं जो आप लोगों के एग्जाम में फेज टू का जो एग्जाम होगा जरूर पूछे जाएंगे। आप लोगों को पता होना चाहिए कि I N C की जो फाउंडेशन है ये किस ईयर में हुई थी, तो अट्ठारह सौ पिचासी में फाउंडेशन हुआ था और बम्बई में इसका फाउंडेशन हुआ था। और अठहत्तर पार्टिसिपेंट जो पहला सेशन हुआ था बम्बई में, उसमें जो अठहत्तर पार्टिसिपेंट ने भाग लिया था। तो ये भी याद रखना है, अठारह सौ पिचासी भी याद रखना है, डब्ल्यू सी बनर्जी भी याद रखना है कि जो डब्ल्यू सी बनर्जी थे वो इसके फाउंडर थे। कौन? डब्ल्यू सी बनर्जी। ये तीन चार फैक्ट है। उसके बाद हम लोग कुछ सेशन देख लेते हैं। एक सेशन आता है आप लोग का अट्ठारह सौ छियानवे का, जो जो अट्ठारह सौ छियानवे का सेशन है ये कलकत्ता में हुआ था। इसमें पहली बार जो आप लोगों का वंदे मातरम सॉन्ग था, हमारा एक नेशनल सॉन्ग है, तो ये गाया गया था किस ईयर में? अठारह सौ छियानवे में। और कहाँ पर गाया गया था? कलकत्ता में गाया गया था। उसके बाद एक सेशन आप लोगों को याद रखना नाइनटीन जीरो वन का।
नाइनटीन जीरो वन का सेशन है। इस सेशन की जो प्रेसिडेंसी है किसने की थी, तो ये की थी दिनेश वाचा ने। और इस सेशन को इसलिए याद रखना क्योंकि इस सेशन में गांधी जी ने फर्स्ट टाइम पार्टिसिपेट किया था नाइनटीन जीरो वन के सेशन में। उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट सेक्शन आप लोगों को याद रखना उन्नीस सौ सात वाला। इसमें क्या हुआ था, इसमें सूरत का स्प्लिट हुआ था, तो इसको सूरत स्प्लिट बोलते हैं। आप लोगों से पूछा जा सकता है कि इस सेशन की प्रेसिडेंसी किसने की थी, तो रास बिहारी बोस के द्वारा इस सेशन की प्रेसिडेंसी की गई थी। उन्नीस सौ सात में हुआ था और सूरत में हुआ था। उसके बाद नेक्स्ट सेशन आप लोगों को याद रखना उन्नीस सौ ग्यारह वाला। ये जो उन्नीस सौ ग्यारह वाला सेशन है ये कलकत्ता में हुआ था। और यहाँ पर क्या हुआ था, जो हमारा नेशनल एंथम है जनगणमन, वो पहली बार गाया गया था। और इस सेशन की जो प्रेसिडेंसी है वो किसने की थी, बिशन नारायण धर। किसने, बिशन नारायण धर ने उन्नीस सौ ग्यारह के सेशन कोलकाता वाले की प्रेसिडेंसी की थी। पहली बार यहाँ पर नेशनल एंथम गाया गया था। उन्नीस सौ ग्यारह याद रख सकते हो। उन्नीस सौ बारह याद रखना तो रख सकते हो, ये बांकीपुर बिहार में हुआ था। उसके बाद नेक्स्ट आप लोगों को उन्नीस सौ सोलह वाला मैंने आप लोगों को बता दिया है उन्नीस सौ सोलह वाला। उसके बाद आप लोग याद रखना उन्नीस सौ सत्रह वाला। ये जो उन्नीस सौ सत्रह वाला है ये ऐसा सेशन था जिसमें I N C Indian National Congress की पहली बार प्रेसिडेंसी कोई फीमेल कर रही थी और उनका नाम क्या था, एनी बेसेंट। ये उन्नीस सौ सत्रह वाला आप लोग याद रख लेना। उसके बाद आप लोग उन्नीस सौ चौबीस वाला याद रख लेना, ये बेलगांव में हुआ था, बेलगांव कर्नाटक में पड़ता है। इसकी प्रेसिडेंसी महात्मा गांधी जी ने की थी। और इसके जो नेक्स्ट ईयर वाला था उन्नीस सौ पच्चीस वाला, ये कहाँ पर हुआ था, ये कानपुर में हुआ था, यू पी के कानपुर में। और इसकी प्रेसिडेंसी की थी सरोजिनी नायडू ने, तो ये भी याद रख लेना। और एक और याद रख लेना नाइनटीन थर्टी थ्री वाला, इसकी प्रेसिडेंसी एक और फीमेल ने की थी। टोटल कितनी प्रेसिडेंट I N C की बन चुकी है जो फीमेल थी वो तीन है, आप लोग याद रखना तीन है। तो मैंने टोटल आप लोगों के I N C import revise करवा दिए। उसके बाद पूछा गया था जो I am P S होता है इसकी जो डेली लिमिट है वो कितनी होती है, तो इसकी जो डेली लिमिट होती है वो पाँच लाख की होती है। नेक्स्ट आप लोगों से पूछा गया था कि जो हर्ट्स होती है किसकी यूनिट होती है, ये फ्रीक्वेंसी की यूनिट होती है हर्ट्स। उसके बाद पूछा गया था tributary of the Sindhu river, जो आप लोग की इंडस रिवर है जिसको सिंधु बोलते हैं, इसकी ट्रिब्यूटरी पूछा था। तो मैं आप लोगों को जो वीडियो प्रोवाइड करवाई थी मैंने आप लोगों की ज्योग्राफी की रिवर वाली, उसमें भी सारे ट्रिब्यूटरी कराई थी और बोला भी था कि ये इंपॉर्टेंट है। कौन कौन सी है, जास्कर है, चेनाब है, सतलज है, ब्यास है, झेलम है, किशनगंगा है, रवि। ये सारे ट्रिब्यूटरी किसकी है, सिंधु रिवर की, मीन्स इंडस रिवर की है। इसमें से आप लोगों को जो चेनाब रिवर है ये भी याद रखना कि ये इंडस रिवर की सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी है। कौन सी रिवर, चेनाब रिवर। उसके बाद एक प्रोजेक्ट आता है आप लोग का बगलिहार, कौन सा बगलिहार प्रोजेक्ट है, ये किस रिवर पर, ये भी आप लोग को याद रखना है, चिनाब रिवर पर है। एक फैक्ट और याद रखना है कि दुनिया का सबसे ऊंचा जो ब्रिज बन रहा है, रेलवे ब्रिज, केबल ब्रिज, वो किस रिवर पर बन रहा है, वो भी आप लोगों का जम्मू कश्मीर में चेनाब रिवर पर ही बन रहा है। तो इतने फैक्ट आप लोगों को याद रखने। एक फैक्ट और ट्रिक मैंने आप लोगों को बताई रखी है, S B I Mansarovar, S B I Mansarovar, ये तीन रिवर ऐसी हैं जो मानसरोवर तिब्बत में एक लेक पड़ती है, मानसरोवर लेक, वहां से निकलती है। सतलज, ब्रह्मपुत्र, इंडस, ये आप लोग याद रख सकते हैं। इनकी जो ट्रिक है ये ये, ये इनका जो ओरिजिनेट है वो इंडिया से नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था आप लोगों से कि जो अर्थ का रिवोल्यूशन होता है, जो अर्थ का रिवोल्यूशन होता है सन के अराउंड, वो किस शेप में होता है, जो उसकी जो शेप होती है वो इलेप्टिकल होती है। कैसी होती है, इलेप्टिकल। अगर पूछे अर्थ की शेप कैसी होती है तो जियोड होती है।
उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं full form of B P O. तो बी पी ओ की फुल फॉर्म पूछी गई थी, तो इसकी जो फुल फॉर्म होती है बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग होती है, ये भी मैंने आप लोगों को फुल फॉर्म वाले वीडियो में करवा दिया था। उसके बाद नेक्स्ट पूछा गया था फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत, ये सेकंड बैटल आप लोगों की फर्स्ट मीटिंग में पूछी गई थी। सेकंड बैटल आप लोगों की पंद्रह सौ फर्स्ट बैटल आप लोगों की पंद्रह सौ छब्बीस में हुई थी, बाबर एंड इब्राहिम लोदी के बीच हुई थी और बाबर इसमें विन हुआ था और जो इब्राहिम लोदी था उसकी डेथ हो चुकी थी। Which country change its currency in euro, तो किस कंट्री ने अपनी करेंसी चेंज करके यूरो में कन्वर्ट कर लिया, तो ये कंट्री आप लोग की क्रोएशिया है। क्रोएशिया की कैपिटल कैपिटल पूछे तो जागरेब हो जाएगी। क्रोएशिया की पहले जो करेंसी हुआ करती थी वो आप लोगों की कुना हुआ करती थी, तो कुआन कुना से चेंज करके इन्होंने अपनी जो करेंसी है वो क्रोएशिया कर ली है। कौन सी कर ली है? यूरो कर ली है। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं जो डोमेस्टिक सीजन में वुमेन एम्पायर पार्टिसिपेट, तो किस डोमेस्टिक सीजन में जो वुमेन है वो एम्पायर बनेगी, तो मैं आप लोगों को बना बता देता हूँ रणजी ट्रॉफी में। तो रणजी ट्रॉफी में महिलाएं जो है वो एम्पायरिंग करेंगी और कौन कौन महिलाएं हैं, तीन महिलाएं हैं। तो इनमें से आप लोगों के जो ऑप्शन में कोई भी एक होगी तो वही आप लोगों को करेक्ट होगा। कौन कौन सा, एक तो आप लोग याद रखना जनानी नारायणा थी, उसके बाद गायत्री वेणुगोपालन थी और थर्ड आप लोगों की थी वीरानंदा राठी। तो इन तीनों में से कोई भी आप लोगों के ऑप्शन में होगा तो वही करेक्ट हो जाएगा। और ये पहली बार किसी भी जो मैच है ना मैन वाला उसकी एम्पायरिंग करने वाली है और ये डोमेस्टिक होगा रणजी ट्रॉफी। बात कर लेते हैं ये जो रणजी ट्रॉफी कब स्टार्ट हुई थी, तो ये नाइनटीन थर्टी फोर में आप लोगों की रणजी ट्रॉफी स्टार्ट हुई थी, ये भी फैक्ट आप लोग याद रख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पूछा गया था आप लोगों से कि पी एम ऑफ इसराइल, तो इसराइल के पी एम कौन है, तो पी एम ऑफ इसराइल ये दो हज़ार बाईस का करंट अफेयर है दिसंबर का, तो ये कौन बने, ये बने बेंजामिन नेतन्याहू बने हैं। इसराइल के बारे में मैं आप लोगों को कुछ फैक्ट बता देता हूँ। इसराइल की जो करेंसी हुआ करती है उसको शकेल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? शकेल बोलते हैं। और इसराइल में जो लैंग्वेज बोली जाती है उसको बोलते हैं हिब्रू लैंग्वेज, तो हिब्रू लैंग्वेज बोली जाती है इसराइल में। बाकी इसराइल की कैपिटल देख लेते हैं। इसराइल की दो कैपिटल होती है, जो यू एस ए मानता है वो मानता है आप लोगों का जेरूसलम, तो यू एस ए जिस कैपिटल को मानता है वो जेरूसलम है। और हम लोग यानी इंडिया किस कैपिटल को मानता है उसको बोलते हैं तेल अवीव। तो जो हमारी एम्बेसी है वो तेल अवीव में है, यू एस ए की एम्बेसी जेरूसलम में। तो ये भी फैक्ट आप लोग याद रख सकते हैं। और इसराइल हमारा ड्रिप इरिगेशन को लेकर के हेल्प करता है। किसको? ड्रिप इरिगेशन को लेकर हेल्प करता है। इसराइल हमारा बहुत अच्छा फ्रेंड कंट्री है। नाइनटीन नाइंटी वन में इसराइल के साथ हमारे रिलेशन एस्टेब्लिश हुए थे, डिप्लोमेटिक टाइज। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं वर्ल्ड लॉन्गेस्ट रिवर क्रूज, दुनिया की सबसे लंबी रिवर क्रूज कहाँ पर चली है, तो इसका नाम पूछा गया था, तो एम वी एस गंगा विलास इसका नाम था। और ये कहाँ से कहाँ तक चली है, तो यू पी में काशी यानी जो आप लोग का वाराणसी है वहां से लेकर के डिब्रूगढ़ असम तक ये चली है और इसकी जो डिस्टेंस थी वो बत्तीस किलोमीटर थी। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं When is the Muslim League form, आप लोगों की जो मुस्लिम लीग है ये कब बनी थी, तो मुस्लिम लीग बनी थी उन्नीस सौ छह में बनी थी। ये पूछा जा सकता है कि कहाँ बनी थी, तो ये आप लोगों को ढाका में बनी थी। ये पूछा जा सकता है इसकी फाउंडर कौन थे, तो जो इसके फाउंडर थे वो कौन कौन थे, एक तो आगा खान थे और दूसरे थे सलीम उल्लाह खान ने उन्नीस सौ छह में मुस्लिम लीग की फाउंडेशन की थी। जो अंग्रेज चाहते थे वही हो चुका था, डिवाइड हो चुकी थी, कौन, हमारे जो इंडियन इंडियन थे। उसके बाद नेक्स्ट आता है हमारा flagship report on climate change impacting water resources. तो ये जो रिपोर्ट है ये किसके द्वारा पब्लिश की गई, ये रिपोर्ट पब्लिश की गई है यूनाइटेड नेशन के द्वारा।
उसके बाद नेक्स्ट आता है metal remain liquid at room temperature. ऐसी कौन सी मेटल है जो लिक्विड रहती है एट रूम टेम्परेचर, तो उस मेटल को बोलते हैं मरकरी। मरकरी के बारे में आप लोगों को यह ध्यान रखना, ये एक लिक्विड मेटल होती है। दूसरा पॉइंट, इसका एटॉमिक नंबर भी आप लोग याद रख सकते हो, एटी इसका एटॉमिक नंबर होता है। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं India's first open rock museum कहाँ पर बनेगा, तो ये बनेगा आप लोगों का हैदराबाद में। हैदराबाद में एक सलारगंज, जो सलारगंज म्यूजियम है, ये भी आप लोगों को हैदराबाद में ही मिलेगा। कौन सा म्यूजियम? सलारगंज म्यूजियम। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं main component of the C N G and biogas. तो सीएनजी एंड बायोगैस का मेन कंपोनेंट पूछा गया था। सीएनजी की फुल फॉर्म आप लोगों से ऑलरेडी पूछी जा चुकी है, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस होती है और इसका जो मेन कंपोनेंट होता है वो आप लोगों का मेथेन होता है। जो आप लोगों का वो लाइटर होता है, सिगरेट लाइटर, उसमें भी पूछा जा चुका है कि कौन सा मेन कंपोनेंट होता है, तो उसमें ब्यूटेन होती है। कौन सी? ब्यूटेन। नेक्स्ट आता है founder of the Khudai Khidmatgar. जो खुदाई खिदमतगार है इसके फाउंडर के बारे में पूछा गया था, तो ये कौन थे? तो खान अब्दुल गफ्फार खान थे। इनके बारे में मैं आप लोगों को हमेशा एक पॉइंट बताता हूँ कि पहले फॉरेनर कौन थे जिनको भारत रत्न दिया गया था, तो वो खान अब्दुल गफ्फार खान थे। और बात कर लेते हैं इनको कब दिया गया था, तो नाइनटीन एटी सेवन में इनको भारत रत्न दिया गया था, इंडिया का हाईएस्ट ऑनर दिया गया था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था which of the following is a primary sector. तो जो हमारी इंडियन इकोनॉमी होती है उसके तीन सेक्टर होते हैं, primary sector, secondary sector, tertiary sector. तो आप लोगों से पूछा कि इनमें से कौन सा जो है वो प्राइमरी सेक्टर है, तो आप लोगों का जो ऑप्शन होगा उसमें ऑल वाला ऑप्शन होगा, क्योंकि इसमें एग्रीकल्चर हो गया, फॉरेस्ट्री हो गया, फिशरीज हो गया, ये सारे हमारे प्राइमरी सेक्टर में आते हैं। उसके बाद जहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग होती है, आप लोगों से एक आइडिया लगा लेना, जहाँ पर भी मैन्युफैक्चरिंग होगी वो आप लोगों का सेकेंडरी सेक्टर हो जाएगा। जैसे कि आप लोगों की स्टील होगी, Steel Authority of India Limited होगी, जहाँ पर आप लोगों को किसी भी तरह की मैन्युफैक्चरिंग दिखेगी, जैसे ब्रेड की इंडस्ट्री होगी, तो वो हमारा सेकेंडरी सेक्टर हो जाएगा। वो टर्सरी सेक्टर वो हो जाएगा जहाँ से आप लोगों को कोई भी सर्विस मिलेगी। जैसे कि मान लीजिए आप लोगों को बैंकिंग जाते हो तो बैंकिंग में सर्विस मिलती है, मोबाइल की सर्विस मिलती है, जहाँ से आप लोग मोबाइल पे बात करते हैं ना, वो वाली तो कॉलिंग सर्विस होती है, तो वो सर्विस सेक्टर में आ जाएगा। तो नेक्स्ट देख लेते हैं जो अटल इनोवेशन मिशन था ये किसका इनिशिएटिव था, तो ये आप लोगों का नीति आयोग का इनिशिएटिव था अटल इनोवेशन मिशन। अब नीति आयोग के बारे में देख लेते हैं। जो नीति आयोग है इससे पहले एक बॉडी हुआ करती थी प्लानिंग कमीशन, जो कब बना था? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को प्लानिंग कमीशन बना था। प्लानिंग कमीशन के हेड भी आप लोगों से पूछा जाता तो हमेशा प्राइम मिनिस्टर होते थे। पहले पहले हेड कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू जी इसके पहले हेड थे। अब जो करंट में क्या हुआ था, दो हज़ार चौदह में इसको अबोलिश कर दिया गया। दो हज़ार चौदह के बाद दो हज़ार पंद्रह में एक नई बॉडी बनाई गई, और ये जो नई बॉडी कब बनाई गई थी, तो एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह को ये नई बॉडी बनाई गई थी। इसका नाम नीति आयोग था। इसकी फुल फॉर्म भी आप लोगों से पूछी जाती है, नेशनल इंस्टीट्यूशन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया इसकी फुल फॉर्म होती है। उसके बाद ये कब बना था? दो हज़ार पंद्रह में ये बना था। और जो करंट के जो अपॉइंटमेंट है इसके, ये भी आप लोगों को याद रखने की इसके सी ई ओ कौन है, तो परमेश्वरन अय्यर इसके सी ई ओ है। और वाइस चेयरमैन कौन है इस समय? सुमन बेरी इसके वाइस चेयरमैन है। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं who got the patent pendulum clock. जो पेंडुलम क्लॉक होती है उसका पेटेंट किसको मिला था, तो ये था आप लोग का क्रिस्टियन ह्यूजेंसिस। तो क्रिस्टियन ह्यूजेंसिस इसके ये होते पहले जिन्होंने इसका पेटेंट लिया था, किसका? पेंडुलम क्लॉक का। आप लोग कंफर्म कर सकते हो कि आप लोगों के ऑप्शन में ये था कि नहीं, ये वाला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वाला आप लोग कंफर्म भी कर सकते हैं।
उसके बाद देख लेते हैं नेक्स्ट होता है आप लोगों का इक्कीस प्रधानमंत्री किसान स्कीम का जो अमाउंट है वो at the age of sixty year, तो आप लोगों को कितनी की पेंशन मिलेगी, तो ये होती है आप लोगों की थ्री थाउजेंड पर मंथ की पेंशन मिलती है after the completion of sixty year, जो आप लोगों की एज है। अब हम लोग देख लेते हैं बाईस और तेईस, ये आप लोगों के चार क्वेश्चन मुझे शिफ्ट टू के नहीं मिले हैं, तो ये चार क्वेश्चन आप लोग मुझे कमेंट करके बता देना इक्कीस जनवरी की सेकंड शिफ्ट में सर ये चार क्वेश्चन ये पूछे गए थे, इस तरीके से ये पूछे गए थे। फिर मैं आप लोगों को जब पीडीएफ प्रोवाइड करवाऊंगा तो वहाँ आप लोगों को ये चार क्वेश्चन इंक्लूड कर दूंगा, जिससे आप लोगों के जो अपकमिंग कैंडिडेट है या फिर फेज टू वाले कैंडिडेट है वो पढ़ पढ़ कर जा सकते हैं कि फेज टू में क्या क्या क्वेश्चन आ सकते हैं। तो हम लोगों ने कितनी शिफ्ट देख ली है, शिफ्ट वन देख चुके हैं और शिफ्ट टू देख चुके हैं। ये किसके इक्कीस जनवरी दो हज़ार तेईस की है, दो शिफ्ट देख चुके हैं एफसीआई वाले एग्जाम की। फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया की ओर से जो असिस्टेंट ग्रेड थ्री का जो एग्जाम चल रहा है उसकी दो शिफ्ट कंप्लीट हो चुकी है। अब हम लोग देख लेते हैं जो इक्कीस जनवरी की हम लोग देखेंगे थर्ड शिफ्ट, तो थर्ड शिफ्ट की एनालिसिस देखेंगे। थर्ड शिफ्ट में जीके के पच्चीस क्वेश्चन पूछे गए हैं। हर एक क्वेश्चन इसका तो मेरे पास हर एक क्वेश्चन मिल चुका है, प्रॉपर एक्सप्लेनेशन के साथ आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ पच्चीस question of third shift. फिर से बता देता हूँ, आप लोग कमेंट करके पूछते हैं कि सर हमें पहले नहीं मिली, तो पहले भी हो चुकी है, दूसरी भी हो चुकी है और अब हम करने वाले थर्ड शिफ्ट। थर्ड शिफ्ट में आप लोगों से जो पहला क्वेश्चन पूछा गया था कि एल आई सी का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, तो जो एल आई सी का हेडक्वार्टर है ये आप लोगों का मुंबई में पड़ता है। आप लोगों से ये पूछा जा सकता है कि एल आई सी कब बना था, तो नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में एल आई सी की स्थापना की गई थी। ये आप लोगों से पूछा जा सकता है कि एल आई सी में करंट में इसके हेड कौन है, तो एम आर कुमार करंट में इसके हेड है, ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पूछा गया था आप लोगों से founder of the Khilji dynasty. Founder of the Khilji dynasty पूछा गया था कि खिलजी डायनेस्टी के फाउंडर कौन थे, तो ये थे जलालुद्दीन फिरोज खिलजी इसके फाउंडर थे। और ये जो डायनेस्टी कब स्टार्ट हुई थी, after the slave dynasty. Slave dynasty आप लोगों की चली थी बारह सौ छह से लेकर के बारह सौ नब्बे तक आप लोगों की स्लेव डायनेस्टी चलती है। और स्लेव डायनेस्टी के बाद बारह सौ नब्बे से लेकर के तेरह सौ बीस तक आप लोगों की खिलजी डायनेस्टी चलती है। और इसी खिलजी डायनेस्टी में एक बहुत फेमस रूलर हुए हैं, उनका नाम है अलाउद्दीन खिलजी। जो जो अलाउद्दीन खिलजी है ये कब से कब तक रूल करते हैं, तो बारह सौ छियानवे से लेकर के तेरह सौ सोलह तक ये रूल करते हैं। और अलाउद्दीन खिलजी के बारे में आप लोगों को क्या क्या याद रखना है मैं आप लोगों को बता देता हूँ। अलाउद्दीन खिलजी के बारे में एक फैक्ट आप लोगों को याद रखना है कि इनको सेकंड अलेक्जेंडर बोला जाता है। तो अलेक्जेंडर द्वितीय किसको बोला जाता है, ये अलाउद्दीन खिलजी को बोला जाता है। पहली बार मार्केट रिफॉर्म्स, जो मार्केट रिफॉर्म्स है ये कौन लेकर आए थे, अलाउद्दीन खिलजी लेकर आए थे। उसके बाद अलाई दरवाजा, अलाई दरवाजा किसके द्वारा बनवाया गया था, तो ये भी अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा बनवाया गया था। और एक फैक्ट आप लोग और याद रख सकते हो कि साउथ को कनेक्ट करने के लिए, साउथ को जीतने के लिए अलाउद्दीन खिलजी ने किसको भेजा था, तो मलिक काफूर। तो मलिक काफूर ने भेजा था। और मलिक काफूर ने वो जो आप लोगों का जो हीरा है ना, जो आप लोगों की इस समय महारानी विक्टोरिया के उसमें है, तो वो जो हीरा है वो भी अलाउद्दीन, ये जो मलिक काफूर था यही इसको साउथ इंडिया से नॉर्थ इंडिया में वापस लेकर आया था। तो ये भी फैक्ट आप लोगों को मैंने बता दिया है। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं प्रोडक्ट ऑफ the photosynthesis.
जो फोटोसिंथेसिस रिएक्शन होती है इसका जो फाइनल प्रोडक्ट क्या होता है, तो ऑक्सीजन एंड ग्लूकोज होते हैं। और जो इसमें किससे बनते हैं, आप लोगों की सनलाइट की रिक्वायरमेंट होती है, सी ओ टू की रिक्वायरमेंट होती है और वाटर की रिक्वायरमेंट होती है, तभी ये रिएक्शन होती है जिससे आप लोगों के जो प्लांट है वो फूड बनाते हैं। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं maximum percentage of the gas in air. जो हमारी जो एयर होती है उसमें सबसे ज़्यादा परसेंटेज किस गैस की होती है, ये आप लोगों का दो तीन शिफ्टों में ऑलरेडी पूछा जा चुका है क्वेश्चन। तो आप लोगों को पता है, आप लोगों की जो नाइट्रोजन अठहत्तर होती है, उसके बाद ऑक्सीजन आप लोगों की लगभग इक्कीस परसेंट होती है, और जो आप लोगों की एक होती है जीरो पॉइंट नाइन, ये आप लोगों के साथ आर्गन होती है, और जो आप लोगों की जो सी ओ टू होती है, जो आप लोगों की सी ओ टू होती है ये zero point zero three percent होती है, ये भी आप लोग ध्यान रख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं जो सहारा डेजर्ट है ये आप लोगों का दुनिया का सबसे बड़ा डेजर्ट है। तो ये पूछा गया था कि किस कॉन्टिनेंट में, तो ये आप लोगों का अफ्रीका कॉन्टिनेंट में। एक दो डेजर्ट और बता देता हूं मैं आप लोगों को। एक तो आप लोग याद रखना गिब्सन डेजर्ट, जो गिब्सन डेजर्ट है ये आप लोग का ऑस्ट्रेलिया में। एक होता है Simpson desert, Gibson and Simpson, ये जो गिब्सन है और ये सिम्पसन है ये आप लोगों के ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं। और एक आप लोग याद रखना गोबी डेजर्ट, जो आप लोगों का गोबी डेजर्ट है ये आप लोगों का मंगोलिया में पाया जाता है, गोबी डेजर्ट, ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। उसके बाद देख लेते हैं अल्कोहल is made, जब आप अल्कोहल बनाते हैं तो उसमें कौन सा एंजाइम यूज हो जाता है, तो जो एंजाइम यूज होता है आप लोगों का जो करेक्ट क्वेश्चन था ये था कि कौन सा एंजाइम होता है, तो जाइमेज एंजाइम यूज होता है, ये एक कैटलिस्ट की तरह वर्क करता है और जो इस फर्मेंटेशन में क्या कन्वर्ट कर देता है, जो शुगर होती है उसको कन्वर्ट कर देता है एथेनॉल में। तो यही क्वेश्चन था आप लोगों का। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देख लेते हैं सिख गुरु, जो पहले सिख गुरु जी कौन थे, तो आप लोगों को ध्यान रखना गुरु नानक देव जी इसके पहले सिख गुरु जी थे। इनका जन्म कब हुआ था, तो पंद्रह सौ उनतालीस में करतारपुर में इनका जन्म हुआ था, ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। पंद्रह सौ उनतालीस में करतारपुर में श्री गुरु नानक देव जी का जन्म हुआ था, ये भी आप लोग ध्यान रख सकते हैं। अगर बात कर लेते हैं टोटल कितने गुरु हुए, तो दस गुरु हुए। लास्ट वाले कौन थे, गुरु गोविंद सिंह जी थे, गुरु गुरु गोविंद सिंह थे। और बात करें कि जो खालसा पंथ है उसकी स्थापना कब की गई थी, तो सोलह सौ निन्यानवे में खालसा पंथ की स्थापना की गई थी, ये भी फैक्ट मैंने आप लोगों को बता दिया है। इंसेक्टिवोरस प्लांट पूछा गया था कि कौन से इसके एग्जाम्पल होते हैं, तो मैं सारे एग्जाम्पल बता देता हूं। तो एक तो ड्रोसेरा होता है, ये भी इंसेक्टिवोरस होता है। उसके बाद पिचर प्लांट होते हैं, ये भी इंसेक्टिवोरस होता है। और कोबरा लिली, ये भी आप लोग का इंसेक्टिवोरस होता है। इंसेक्टिवोरस क्या होते हैं, ऐसे प्लांट होते हैं जो अपनी जो नाइट्रोजन की नीड है, क्योंकि नाइट्रोजन चाहिए इनको, तो नाइट्रोजन की नीड को पूरा करने के लिए क्या करते हैं, इनके आसपास कोई अगर इंसेक्ट आता है उसको खा लेते हैं, तो वही होते हैं इंसेक्टिवोरस प्लांट। मैंने आप लोग को एग्जाम्पल बता दिए इंसेक्टिवोरस के। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं leader of the battle of Plassey. जो बैटल ऑफ प्लासी है उसमें लीडर पूछा गया था कि अंग्रेजों की तरफ से कौन था, तो मैंने आप लोगों को इसकी ट्रिक बताई थी कि आप लोग याद रखना ना, के एम जो आप लोग का क्लाइव था ये आप लोग का बैटल ऑफ प्लासी में था, और जो आप लोग का मुंशी जो मुनरो था, मुनरो जो मुनरो था ये आप लोग का बैटल ऑफ बक्सर सत्रह सौ छियासठ में था। तो आप लोगों को मैंने दोनों बता दिए। बैटल ऑफ प्लासी सत्रह सौ सत्तावन में लड़ी गई थी, क्लाइव ने सिराजुद्दौला को डिफीट कर दिया था। उसके बाद नेक्स्ट बैटल आती है आप लोगों की बैटल ऑफ बक्सर, जो आप लोगों की सत्रह सौ चौसठ में लड़ी गई थी। इसमें क्या था, मीर कासिम को डिफीट कर दिया था किसने, मुनरो ने। कौन ने, मुनरो ने। और बाकी वो अवध के नवाब भी थे इसमें।
उसके बाद नेक्स्ट आता है which gland is known as the master gland. तो किस ग्लैंड को मास्टर ग्लैंड बोला जाता है? तो पिट्यूटरी ग्लैंड जो होती है ये एक ये पी शेप की होती है, इसको क्या बोलते हैं? मास्टर ग्लैंड बोलते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आप लोगों से पूछा गया था which one get food from sucking. तो कौन सा ऐसा वो है एनिमल होगा कि जो सकिंग के द्वारा अपना फूड को लेता है? तो आप लोगों का जो घर में जो हाउस फ्लाई होती है वो भी सकिंग के थ्रू फूड लेती है। उसके बाद जो आप लोगों की बी मधुमक्खी होती है ये भी सकिंग के थ्रू लेती है, और जो मस्किटो होता है ये भी सकिंग के थ्रू अपना फूड को ऑब्जर्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देख लेते हैं, who is presented the maximum number of budget. तो इंडिया में सबसे ज़्यादा बार बजट कितनी किसने प्रेजेंट किया? तो ये हमारे प्रधानमंत्री जी रह चुके हैं मोरारजी देसाई। ये जनता पार्टी की जो सरकार बनी थी नाइनटीन सेवेंटी सेवन में, नाइनटीन सेवेंटी सेवन में जनता पार्टी की सरकार बनी थी, उस समय ये प्राइम मिनिस्टर हुआ करते थे कौन? मोरारजी देसाई। और इन्होंने सबसे ज़्यादा बार बजट पेश किया, इवन अपने बर्थडे पर भी इन लोगों ने बजट पेश किया। कितनी बार? दस बार मैक्सिमम टाइम है। और एक फैक्ट आप लोग याद रख सकते हैं कि जो भारत रत्न होता है, भारत रत्न एक साथ इनको दो कंट्री का मिला है, एक तो पाकिस्तान का जो हाईएस्ट ओनर है निशान पाकिस्तान, और जो भारत का होता है भारत रत्न, ये दो दो दोनों कंट्री के हाईएस्ट ओनर से सम्मानित हो चुके हैं कौन? मोरारजी देसाई। ये मैंने आप लोगों के लिए एक फैक्ट बता दिया है। उसके बाद देख लेते हैं, एक तो आप लोग स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, एक स्लोगन दिया गया था आप लोगों से कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, तो ये स्लोगन किसके द्वारा दिया गया था? तो ये दिया गया था बाल गंगाधर तिलक जी के द्वारा। नेक्स्ट आता है जो J N P T port है ये किस स्टेट में है? तो इसको बोलते हैं नावा शेवा बंदरगाह भी बोलते हैं, और ये महाराष्ट्र में पड़ता है, जवाहरलाल नेहरू पोर्ट। नेक्स्ट आता है हमारा डांसिंग गर्ल की जो स्टेचू मिली थी तो ये किस सिविलाइजेशन से मिली थी? अगर ये पूछा जाए तो इंडस वैली से मिली थी। अगर आप लोगों से ये पूछा जाए कि किस जगह से मिली थी तो आप लोगों की मोहनजोदड़ो से ये मिली थी। अगर पूछा जाए कि मोहनजोदड़ो किस रिवर पर है तो ये आप लोगों का सिंधु यानी इंडस रिवर पर है। और आप लोगों से ये पूछा जाए कि मोहनजोदड़ो क्या इंडिया में पड़ता है कि नहीं, ये पाकिस्तान में पड़ता है, लरकाना जिले में, पाकिस्तान में पड़ता है मोहनजोदड़ो। नेक्स्ट देख लेते हैं which one is known as zaid crop. तो आप लोगों से बताया था कि जायद क्रॉप कौन सी होती है, तो मैं आप लोगों को पहले भी बता चुका एनालिसिस में, जब आप लोगों की रबी और खरीफ का जो क्रॉप्स होती है तो उनके बीच में एक, एक टाइम पीरियड आता है दो तीन महीने का, तो उस टाइम पीरियड में जो आप लोगों की क्रॉप्स उगाई जाती हैं उन्हीं को बोलते हैं जायद क्रॉप। तो जायद क्रॉप के एग्जाम्पल जो होते हैं वाटरमेलन होता है, पंपकिन होता है, ककम्बर होता है, और जो ककड़ी भी होगी वो भी आप लोगों की जायद क्रॉप में आ जाएगी। नेक्स्ट देख लेते हैं average income of a country, उसको क्या बोलते हैं? तो average income of a country को बोलते हैं per capita income. Most important है, आप लोगों से आगे भी पूछा जाएगा ये। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था when the Namami Gange programme started. तो नमामि गंगे प्रोग्राम है ये कब स्टार्ट हुआ था? ये स्टार्ट हुआ था आप लोगों का दो हज़ार चौदह में। उसके बाद पूछा गया था upper age limit of the Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana. जो प्रधानमंत्री जनधन योजना है इसकी अपर एज लिमिट बढ़ा करके पहले सिक्सटी हुआ करती थी, उसको सिक्सटी फाइव कर दिया है। तो यही पूछा गया था कि अब कितनी हो चुकी है, ये आप लोगों की सिक्सटी फाइव हो चुकी है। नेक्स्ट आप लोगों से पूछा गया था कि आशा में ए स्टैंड्स फॉर क्या होता है? तो आशा की फुल फॉर्म होती है एक्रेडिट सोशल हेल्थ एक्टिविस्ट होती है। तो ए की जो अगर पूछा है तो एक्टिविस्ट हो जाएगा इसका आंसर।
उसके बाद नेक्स्ट पूछा गया था स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, तो ये किसने बोला था? ये बोला था आप लोगों का बाल गंगाधर तिलक जी के द्वारा। उसके बाद देख लेते हैं डी आर डी ओ ने फाउंडेशन डे मनाया, तो इसका जो डी आर डी ओ है इसका फाउंडेशन डे ये कौन से नंबर का था, तो आप लोगों को बताना था ये सिक्सटी फाइव नंबर का था। बात कर लेते हैं जो डी आर डी ओ इसकी फुल फॉर्म क्या होती है, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन इसकी फुल फॉर्म होती है। और ये बना कब था, तो नाइनटीन फिफ्टी एट में डी आर डी ओ की स्थापना की गई थी। अगर पूछे आप लोगों से जो नासा है, जो नासा यू एस ए में वो कब बना था, वो भी आप लोगों का नाइनटीन फिफ्टी एट में डी आर डी ओ के टाइम ही वो भी बना था। उसके बाद एक फैक्ट और याद रख सकते हो कि डी आर डी ओ के जो करंट में हेड है वो टेंथ नंबर के हैं और उनका नाम क्या है, समीर कामत। ये भी फैक्ट आप लोग याद रख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं artificial heart made by which I I T. तो जो एक आर्टिफिशियल हार्ट बनाया गया है तो वो किस आई I T के द्वारा द्वारा, तो ये बनाया गया आई I T Kanpur के द्वारा। मैंने जब आप लोगों के लिए दिसंबर का करंट अफेयर करवाया था उसमें भी ये क्वेश्चन मैंने आप लोगों को करवाया था। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं highest foreign tourist come from which country in India. जो इंडिया में दो हज़ार इक्कीस बाईस में सबसे ज़्यादा जो फॉरेन टूरिस्ट आए वो किस कंट्री से आए, तो ये आप लोगों के आते हैं बांग्लादेश से। अगर आप लोगों से पूछा जाए कि किस स्टेट में सबसे ज़्यादा टूरिस्ट आते हैं तो आप लोगों का हो जाएगा उत्तर प्रदेश, और उत्तर प्रदेश में ताजमहल को देखने आते हैं मैक्सिमम टूरिस्ट। नेक्स्ट आता है आप लोगों का first time to produce fusion reaction that creates a net energy gain in which country. Most important है, ये दुनिया में पहली बार कोई इंसिडेंट हुआ जब आप लोगों की जो फ्यूजन रिएक्शन है उससे जो एनर्जी रिलीज होगी वो एनर्जी कैसी होगी, वो आप लोगों की नेट एनर्जी गेन होगी। मीन्स आप लोगों का जो कार्बन है वो एक्स्ट्रा एमिशन नहीं होगा, कार्बन रिड्यूशन भी इससे हो सकता है। तो ये दुनिया में पहली बार किस कंट्री में हुआ, तो ये हुआ आप लोगों का यू एस ए में। तो ये थर्ड शिफ्ट के ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन थे, ये मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दिए हैं। तो मैंने आप लोगों के लिए इस वीडियो में first shift, second shift and third shift इनके सेवेंटी फाइव क्वेश्चन शेयर कर दिए हैं। अगर आप लोगों को किसी भी शिफ्ट के किसी भी क्वेश्चन में लगता है कि सर इस क्वेश्चन में ये एरर है, तो आप लोग वो एरर प्लीज कमेंट करके करेक्ट कर देना कि सर इस क्वेश्चन का ये करेक्ट होगा। बाकी आप लोगों की जो फोर्थ शिफ्ट बचती है, फोर्थ शिफ्ट के क्वेश्चन मैंने कलेक्ट कर लिए हैं, तो फोर्थ शिफ्ट के एनालिसिस मैं आप लोगों के लिए कल प्रोवाइड करवा दूंगा और इन चारों शिफ्टों को फिर कंबाइंड करके भी आप लोगों को एक वीडियो प्रोवाइड करवा दूंगा जिसमें हम लोग चारों शिफ्ट हो जाएंगे आप लोगों के पास हंड्रेड क्वेश्चन की। तो ये एनालिसिस थी। अब अगर आप लोग चाहते हैं ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जनवरी की भी एनालिसिस की जाए वो भी बता सकते हैं, और ट्वेंटी नाइन जनवरी को किस किस का एग्जाम है वो भी कैंडिडेट कमेंट करके बता सकता है। और कल आप लोगों को वीडियो मिल जाएगी किस किस को फेज टू की प्रिपरेशन करनी चाहिए और किस किस को नहीं करनी चाहिए। कट ऑफ की वीडियो हो सकता है कि मैं आज आप लोगों को प्रोवाइड करवा दूँ। अगर आप लोगों को मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, और अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, thank you. Hello friends, welcome to High Study. F C I Food Corporation of India की ओर से एक एग्जाम कंडक्ट करवाया जा रहा है असिस्टेंट ग्रेड थ्री के लिए। आज ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जनवरी को इसकी चारों शिफ्ट कंप्लीट हो चुकी है। तीन शिफ्टों की एनालिसिस मेरे द्वारा कर दी गई थी, सेपरेट भी कर दी गई थी और तीनों को कंबाइंड करके भी आप लोगों को मैंने वो सारे क्वेश्चन जीके के प्रोवाइड करवा दिए हैं। कैंडिडेट डिमांड कर रहे थे कि सर लास्ट शिफ्ट की भी एनालिसिस कर दीजिए, तो मैंने आप लोगों के लिए जो फोर्थ शिफ्ट हुई है आप लोगों की उसके भी क्वेश्चन कलेक्ट कर लिए हैं। और इस वीडियो में हम लोग जो आप लोगों की फोर्थ शिफ्ट हुई है उसमें जो जीके के पच्चीस क्वेश्चन पूछे गए, वो सारे मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। विद एक्स्ट्रा फैक्ट भी बताऊंगा आप लोगों को, जिससे जो आप लोगों का अपकमिंग शिफ्ट में एग्जाम होगा और फेज टू वाले कैंडिडेट को फायदा होगा। तो चलिए देख लेते हैं एक एक करके जो क्वेश्चन आप लोगों के पूछे गए। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था आप लोगों को कैपिटल ऑफ मणिपुर की पूछी गई थी। तो मणिपुर की कैपिटल पूछी गई थी इम्फाल होती है। नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट की कैपिटल मोस्ट इंपोर्टेंट होती है, आप लोगों को पूछनी याद रहनी चाहिए। और एक इससे पहले भी किसी एक शिफ्ट में ये नॉर्थ ईस्ट से रिलेटेड एक कैपिटल पूछी गई थी। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं which of the following is not plant. तो पूछा था कि इनमें से कौन सा प्लांट नहीं की कैटेगरी में नहीं आता, तो ये आर्किया होता है, ये आप लोगों का प्लांट की कैटेगरी में नहीं आता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था फुल फॉर्म से रिलेटेड, क्यू आर की फुल फॉर्म पूछी गई थी। तो क्यू आर की जो फुल फॉर्म होती है वो क्विक रिस्पॉन्स होती है। ये फुल फॉर्म वाली वीडियो से ही आया जो मैंने आप लोगों को प्रोवाइड करवा रखी है दस से बारह मिनट वाली। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। आज एक क्वेश्चन आप लोगों को पॉलिटी से देखने को मिला है डेफिनेटली। तो जो क्वेश्चन आया था आप लोगों का, जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, जो भारत का संविधान है, वो विद इफेक्ट यानी इफेक्ट में कब आया था? तो जो इफेक्ट में आया था आप लोगों का ये छब्बीस जनवरी नाइनटीन फिफ्टी को विद इफेक्ट में आ गया था आप लोगों का जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है। उसके बाद एक क्वेश्चन आप लोगों को जो मैंने जनवरी दिसंबर की करंट अफेयर की वीडियो प्रोवाइड करवाई थी, उसमें ये ये क्वेश्चन मैंने आप लोगों को करवाया था कि जो एक पहले है, जो पहले है ये, ये एक फुटबॉलर है, इनके मतलब डेथ वगैरह हुई थी, तो ये किस कंट्री को बिलोंग करते हैं? तो ये जो उनकी किस कंट्री को बिलोंग करते हैं, ब्राजील को बिलोंग करते हैं पहले। उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोगों का अंबेडकर लाइफ बुक। तो ये बुक किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये एक कांग्रेस के हमारे एम पी होते हैं, कौन? शशि थरूर। तो शशि थरूर के द्वारा बुक लिखी गई है अंबेडकर लाइफ, मोस्ट इंपोर्टेंट है। जो भी बुक शशि थरूर के द्वारा लिखी जाती है वो हमेशा एग्जाम में पूछी जाती है। एन एरा ऑफ डार्कनेस, कौन सी? एन एरा ऑफ डार्कनेस, ये भी किसकी बुक है? ये भी आप लोगों की शशि थरूर की बुक है। उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोगों का करंट टेक्सटाइल मिनिस्टर पूछा गया था कि इस समय करंट में टेक्सटाइल मिनिस्टर कौन है? तो ये आप लोगों के पीयूष गोयल जी हैं जो करंट में टेक्सटाइल मिनिस्टर है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, आप लोगों को तीन चार ऑप्शन दे रखे थे और उनमें से आप लोगों को ये बताना था कि इनमें से कौन सा पब्लिक एंटरप्राइजेज नहीं है। तो कौन सा सेंट्रल पब्लिक पब्लिक एंटरप्राइजेज नहीं है, तो मैं आप लोगों को कुछ बता देता हूँ। इनके गेल हो गया, आई ओ सी एल हो गया, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन हो गया, भेल ये क्या नाम भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड हो गया, ऑयल इंडिया लिमिटेड हो गया, ये सारे किसमें पब्लिक सेक्टर के अंडर में आते हैं। जैसे आप लोग का सी I L हो गया, कोल इंडिया लिमिटेड हो गया, तो ये सब पब्लिक सेक्टर के अंडर में आते हैं। इनसे रिलेटेड अगर कोई और ऑप्शन में होगा तो वो आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा, वो आप लोगों का पब्लिक सेक्टर में नहीं आएगा। उसके बाद नेक्स्ट आता है earth is which number of largest planet, जो सबसे बड़े प्लेनेट में आता है, तो अर्थ कौन से नंबर का लार्जेस्ट प्लेनेट आता है? तो ये आता है आप लोग का पांचवें नंबर का। अगर आप लोगों से पूछा जाए कि जितने भी प्लेनेट है उनमें सबसे ज़्यादा डेंसिटी किस प्लेनेट की होती है, तो आप लोगों का आंसर अर्थ हो जाएगा। अर्थ का ट्विन आए तो आप लोगों का आंसर वीनस हो जाएगा, अर्थ की ट्विन। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था which river originate from the Trimbakeshwar. जो मैंने आप लोगों को रिवर वाली वीडियो प्रोवाइड करवाई थी वहीं से ये क्वेश्चन आया कि त्र्यंबकेश्वर से कौन सी रिवर ओरिजिनेट होती है, तो ये आप लोगों की गोदावरी महाराष्ट्र में एक जगह पड़ती है त्र्यंबकेश्वर नासिक में, तो वहीं से रिवर ओरिजिनेट होती है गोदावरी।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था which of the following is a unicellular. तो यूनिसेलुलर कौन होता है? जो एमीबा होता है ये आप लोगों का यूनिसेलुलर होता है, बैक्टीरिया ये भी यूनि यूनिसेलुलर होता है। तो इनमें से जो भी आप लोगों का ऑप्शन में होगा वही आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा यूनिसेलुलर में, जो अमीबा या फिर बैक्टीरिया। उसके बाद एक क्वेश्चन पूछा गया था जो फतेहपुर सीकरी है ये किस स्टेट में पड़ता है, या ये तो ये पूछा होगा या फिर ये पूछा होगा ये किसके द्वारा बनवाया गया था। तो इसको बसाया गया था महान किसके द्वारा, अकबर के द्वारा बनवाया गया था। और ये कहाँ पर है, यूपी में है। अगर बात कर लेते किस ईयर में बनवाया गया तो ईयर भी आप लोग याद रख सकते हैं पंद्रह सौ इकहत्तर में बनवाया गया था। पंद्रह सौ छप्पन से लेकर के सोलह सौ पाँच तक अकबर ने रूल किया है। पंद्रह सौ छप्पन से लेकर के सोलह सौ पाँच तक अकबर ने रूल किया है। तो ये भी फैक्ट आप लोग अकबर के बारे में याद रख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आता है ईट राइट स्टेशन दो हज़ार तेईस जनवरी में किसको मिला है? तो ये दो हज़ार तेईस में ईट राइट स्टेशन जो मिला है ये वाराणसी रेलवे स्टेशन को मिला है और ये अब इंडिया का सातवां स्टेशन बन चुका है जिसको ईट राइट स्टेशन की वो स्टेटस मिला है। अब मैंने कुछ क्वेश्चन आज एनालिसिस में ये देखा है कि जो जनवरी से भी क्वेश्चन को देखने को मिले, तो मैं जल्दी आप लोगों के लिए पंद्रह जनवरी तक एक वीडियो करंट अफेयर की प्रोवाइड करवा दूंगा। जिन भी कैंडिडेट का एग्जाम ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जनवरी को होने वाला है वो कैंडिडेट उस वीडियो को देख सकते हैं। और कैंडिडेट ये भी बता दीजिएगा कि किसका एग्जाम ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जनवरी को होने वाला है। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं परम कौशल विकास योजना। ये जो परम कौशल विकास योजना ये कब लॉन्च की गई थी? ये दो हज़ार पंद्रह में लॉन्च की गई थी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था आप लोगों का कि जो सेकंड वर्ल्ड वॉर है, जो सेकंड वर्ल्ड वॉर है ये कब स्टार्ट हुई थी? ये नाइनटीन थर्टी नाइन में स्टार्ट हुई थी। अगर आप लोगों से पूछा जाए कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर कब स्टार्ट हुई थी तो नाइनटीन फोर्टीन से लेकर के एटीन तक आप लोगों की फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुई थी, ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया अटल टनल जो है ये कहाँ पर सिचुएटेड है? तो जो अटल टनल है आप लोगों के लेह मनाली रूट पर पड़ती है और ये रोहतांग में स्थित है। कौन सी? अटल टनल हिमाचल प्रदेश में। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था जो गैल्वेनोमीटर होता है, सबसे पहले आप लोगों को पता होना चाहिए कि जो गैल्वेनोमीटर होता है ये किस काम आता है। तो ये आप लोगों का किसी भी सर्किट में करंट को डिटेक्ट करने के, मतलब करंट फ्लो हो रही है नहीं हो रही है उसको डिटेक्ट करने के लिए यूज होता है। और ये मतलब इसका जो नाम है वो किस साइंटिस्ट के नाम पर है? तो ये आप लोगों का ल्यूगी गलानी, जो ल्यूगी गलवानी है उन्हीं के नाम पर इसका साइंटिस्ट का नेम है ल्यूगी गलवानी हो जाएगा। ये यहाँ पर भी आ जाएगा, तो ये थोड़ी सी मिसप्रिंट है इसमें, आप लोग गलवानी कर लेना, ल्यूगी गलवानी के नाम पर इस इंस्ट्रूमेंट का नाम रखा गया है। फिर एक क्वेश्चन पूछा गया था कि वुड डिस्पैच जो है ये हिस्ट्री में आता है कि वुड डिस्पैच ये शायद अठारह सौ चौवन की बात है कि वुड डिस्पैच जो था ये किससे रिलेटेड है? तो ये आप लोगों का एजुकेशन से रिलेटेड है, वुड डिस्पैच मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोगों का chemical use to make the match stick. जो आप लोगों की माचिस जो होती है उसकी जो स्टिक होती है उसको बनाने के लिए कौन सा केमिकल यूज होते हैं? तो यूज होता है आप लोगों का रेड फास्फोरस। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था second highest mountain India, India में दूसरा सबसे ऊंचा माउंटेन कौन सा है? तो ये आप लोगों का नंदा देवी होता है। अगर पूछा जाए कि नंदा देवी किस डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है तो आप लोगों को याद रखना उत्तराखंड, तो उत्तराखंड में पड़ता है आप लोगों का नंदा देवी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था capital of the ancient Mahajanapada, कि वो एक वत्स था जो वत्स की कैपिटल पूछी गई थी, तो इसकी कैपिटल क्या आप लोगों की कौशाम्बी थी। पूछा जाए कि टोटल कितने महाजनपद थे तो टोटल सोलह महाजनपद थे। पूछा जाए कि सबसे ज़्यादा किस स्टेट में महाजनपद थे तो आप लोग याद रख लेना यूपी।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय योजना ये किस ईयर में लॉन्च की गई थी? आप लोगों की दो हज़ार चौदह में लॉन्च की गई थी। ये मैंने आप लोगों को योजना वाली एक वीडियो प्रोवाइड करवाई थी बीस से बाईस मिनट की, उसमें आप लोगों की कवर कर रखी है मैंने सारी की सारी योजनाएं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना जो होती है ये फार्मर के लिए होती है, कोई भी फार्मर होता है उसको एक थोड़ी सी असिस्टेंट दी जाती है। तो यही पूछा है कि उसको कितनी असिस्टेंट दी जाती है, तो ये आप लोगों को छः हज़ार की, छः सौ नहीं छः हज़ार की असिस्टेंट दी जाती है। और ये दो दो हज़ार की तीन इंस्टॉलमेंट होती है, दो दो हज़ार की दो दो हज़ार की तीन इंस्टॉलमेंट होती है और ये चार महीने में एक इंस्टॉलमेंट आती है। तो टोटल आप लोगों को एक साल में छः हज़ार की फार्मर को असिस्टेंट प्रोवाइड करवाई जाती है as a B D B T direct benefit transfer के थ्रू ये जो हेल्प है ये दी जाती है किसको, हमारे फार्मर्स को। और इसमें कोई भी फार्मर हो, ये रिलेटेड नहीं कि, कि वो किस कैसा भी फार्मर हो, चाहे उस पर स्मॉल हो या लार्ज हो, तो सबको मिलती है असिस्टेंट। उसके बाद एक क्वेश्चन आप लोगों का ई पी एफ से रिलेटेड पूछा गया था। ये क्वेश्चन मुझे एग्जैक्ट नहीं पता चल पा रहा है कि क्या क्वेश्चन था, मैंने सोचा क्या गलत आप लोगों को करवाऊंगा, आप लोग बोलोगे कि सर ये इस तरीके से था, तो आप ही लोग इस क्वेश्चन को करेक्ट करके बता देना कि सर ये ई पी एफ वाला क्वेश्चन इस तरीके से पूछा गया था, तो फिर मैं आप लोगों को इसका करेक्ट आंसर पी डी एफ में प्रोवाइड करवा दूंगा। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया था कि जो एक सही फसल कैंपेन है ये किस मिनिस्ट्री के द्वारा लॉन्च किया गया था, तो ये सही फसल जो कैंपेन है ये आप लोगों का नेशनल वाटर मिशन के तहत मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के द्वारा लॉन्च किया गया है। अगर आप लोगों से पूछे कि मिनिस्टर ऑफ जल शक्ति इस समय कौन है, तो गजेंद्र सिंह शेखावत, गजेंद्र सिंह शेखावत इस मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के मिनिस्टर है। तो ये पच्चीस क्वेश्चन थे जो आप लोगों की लास्ट शिफ्ट थी आप लोगों के इक्कीस जनवरी की, उसमें पूछे गए थे। सारे मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस कर दिए हैं। अगर अभी भी कोई भी क्वेश्चन ऐसा है जो इसमें आप लोगों को लगता है कि सर इस क्वेश्चन में ये एरर है, तो वो एरर आप लोग कमेंट बॉक्स में करेक्ट कर देना। बाकी जब मैं आप लोगों को पी डी एफ प्रोवाइड करवाऊंगा वहाँ मैं आप लोगों को करेक्ट करके प्रोवाइड करवा दूंगा। बस यही आप लोगों की एनालिसिस थी। अगर आप लोगों को मेरे द्वारा की गई एनालिसिस आज की पसंद आई है तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक कर सकते हैं। और अब आप लोग क्या चाहते हैं, मैं आप लोगों के लिए ट्राई कर रहा हूँ कि फेज टू के लिए आप लोगों को कल से कुछ वीडियो प्रोवाइड करवा दूँ, एक प्रॉपर स्ट्रेटजी भी बता दूँ कि फेज टू के लिए आप लोगों को कैसे प्रिपेयर करनी चाहिए, किस कैंडिडेट को कितने मार्क्स पर फेज टू के लिए प्रिपेयर करना चाहिए। उसके लिए आप लोग मुझे कमेंट करके बता देना कि सर हमें कल जल्दी से एक प्रॉपर स्ट्रेटेजी की वीडियो बता दीजिए फेज टू के लिए, और कौन कौन सी क्लासेस होंगे उसकी इन्फॉर्मेशन आप लोग को मैं कल दे दूंगा। लेकिन आप लोग मुझे कमेंट करके बता देना कि आप लोगों की क्या क्या रिक्वायरमेंट है। मटेरियल भी मैं आप लोगों को पी डी एफ की, की फॉर्म में प्रोवाइड करवाता रहूंगा अपने टेलीग्राम ग्रुप में। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दे रहा हूँ, वीडियो के कमेंट बॉक्स में पिन करवा दूंगा, जा करके वो ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। ऑलरेडी वहाँ पर हर एक कंटेंट मैंने फ्री में प्रोवाइड करवा रखा है, कोई पेड नहीं होगा, हमेशा फ्री रहने वाला है आप लोगों को High Study channel से जो भी कंटेंट मिलने वाला है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आप लोगों का ही फायदा होगा। Thank you.